तो जैसा कि महेश भाई ने बताया, मेरा नाम Jay Paudyal है। तो डोमेन की इंडस्ट्री में कम से कम बीस इक्कीस साल हो चुके हैं मुझे, राइट। तो आ, मतलब बेसिकली आज जो हम बात करेंगे वो डोमेनिंग, मतलब Domain Aftermarket की बात करेंगे, राइट। तो आ, मतलब छोटी सी बताऊं तो मेरे ख्याल मैंने डोमेन 1999 में लिया था, जब वो फॉर्म भर के आपको यूएस में डॉलर के साथ, डीडी वाले डॉलर के साथ भेजना होता था यूएस में, तो हफ्ते दस दिन में आपका domain name रजिस्टर होता था, राइट। तो आज तो I mean सब टिप पे है, क्लिक पर है, राइट। तो हम आज Domain Aftermarket की बात कर रहे हैं। एक तो है कि डोमेन आप बाय करते हैं, खरीदते हैं और वो डोमेन आपका हो जाता है। Domain Aftermarket क्या चीज होती है कि आप डोमेन बाय करते हैं और उसको रीसेल करते हैं, या आप कोई डोमेन बाय करते हैं, आप सोचते हैं, आप स्पेकुलेट करते हैं कि यार आने वाली पांच साल में या आने वाले दो साल में ये इस टाइप की इंडस्ट्री ट्रेंडिंग होगी, राइट। तो आप स्पेकुलेट करके कुछ डोमेन अपने पास रख लेते हैं, या कई लोगों को शौक होता है ब्रांड वाले डोमेन क्रिएट करने का। जैसे मैं कोई वर्ड बना लूं गैजेट और मोबाइल को जोड़ के गैडमो, राइट। तो ऐसे ही मैंने गैडमो डोमेन बुक कर लिया अपने पास, राइट। अब किसी को यदि गैडमो नाम से कुछ बनाना होगा वो ओपन करेगा तो मेरे पास आएगा, या किसी की वेबसाइट गैडमो इंडिया डॉट कॉम या गैडमो अमेरिका डॉट कॉम या गैडमो ऑनलाइन डॉट कॉम होगी और वो एक गैजेट्स एंड मोबाइल्स का ई कॉमर्स स्टोर बन गया होगा, तो मैं अपने गैडमो नेम को लेकर उसको आउटरीच कर सकता हूँ। इसको Domain Aftermarket बोलते हैं, राइट। जब आ, मैंने 1999 में शुरुआत करी कि मतलब हम वेब वेब इंडस्ट्री से थे, like web designing and software development, then what we did, like we started booking domain names, right, for our clients. या जैसे हमको पता होता था कि अगर हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट के क्लाइंट्स को डील कर रहे हैं लेदर में, तो हम लेदर में पांच डोमेन बुक करके रख लेते थे, right. Then we used to sell them because they used to come up with the domain name with hyphen or long tail domain name. तो we used to help them to grow कि at least you should have uh, ऐसा किया तब तक हमका कोई वर्ड होता है, right. Then domain aftermarket की इंडस्ट्री ग्रेजुअली बड़ी होती गई, तब जाके I think 2005 में ये टर्म आया कि अरे ऐसा टर्म भी होता है Domain Aftermarket. मतलब जो हम कर रहे थे वो डोमेनिंग कर रहे थे हमारे हिसाब से। तो what we were doing, buying domain and selling them to our clients, right.
हमारे जो आज क्लास ले रहे हैं, किसको पता है कि ये डोमेनिंग इंडस्ट्री क्या होती है? वो अपना हैंड रेज कर सकते हैं और माइक में बोल सकते हैं, एक दो लाइन में एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ये क्या होती है।
सर फ्लिपा जैसी कुछ वेबसाइट्स है जो domain फ्लिप करने में हेल्प करती है right so I think that's the domaining
हाँ, डोमेनिंग क्या होती है?
aftermarket या expired domain
I mean okay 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 right, ठीक है ठीक है। One thing you also use here like expired domains, right? I mean मैं थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट बिल्ड कर रहा हूँ अभी, राइट? जैसे आपने वर्ड किया यूज expired domain, राइट? था या जब domain और हुई, आई थिंक होंगे expired domains. तो daily
sir आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर नहीं है।
सर नेटवर्क डिस्टर्बेंस है बहुत ज्यादा।
you get you know uh, uh, lakhs of expired domain daily, the network disturbances.
जय भाई एक बार एग्जिट करके इन करना।
अब सही है मेरी आवाज? अब ठीक आ रही है?
हाँ जी,
नाउ सही है अब?
अभी तो आ रही है, अभी तो आ रही है।
हाँ हाँ सर अब आ रही है।
सर क्या आप रिपीट कर सकते हैं please? We lost everything you just said.
Okay. <laughs> I have also lost everything just I have said. <laughs> Anyway, तो what I was explaining is कि डोमेन uh, जैसे अभी uh, आदर्श बताया कि like expired domain is also a thing,
sir again आवाज साफ नहीं आ रही।
जय भाई, जय भाई, जय भाई, कनेक्शन।
right? What is expired domain? Any domain name, I mean वो या तो
जय भाई, जय भाई, अ, थोड़ा अभी
एक साल के लिए या आप उसे दो साल।
जय भाई आवाज आ रही है आपको? एक्चुअली में क्या है, ये थोड़ी आपकी आवाज बहुत ब्रेक कर रही है, नेटवर्क गुड नहीं है आपका शायद, इसमें लाल दिखा रहा है इधर। एक बार आप रीस्टार्ट करना वाईफाई वगैरह। हाँ जी।
ठीक है, नाउ अभी जैसा आदर्श ने एक वर्ड यूज किया कि expired domains, राइट? तो uh, मतलब हमें ये ख्याल आ सकता है ना कि लाइक
सर अभी भी आवाज़ ठीक से नहीं आ रही है।
फिफ्टीन ईयर्स पहले ये domain
जय भाई, जय भाई, जय भाई, अ, फिर से सेम दिक्कत आ रही है।
in again, like just a moment, एक पेज मैं ओपन कर दूँ। हाँ, क्या होता है कि लाइक डोमेन की जो इंडस्ट्री है, लाइक वो 14-15 इयर्स पहले मैच्योर होना स्टार्ट हो रही थी, तो अब काफी मैच्योर हो चुकी है। तो अब ऐसा ख्याल आता है कि यार अगर domain name इंडस्ट्री इतनी पुरानी है तो ऑब्वियसली सारे डोमेन बुक हो चुके होंगे। आई I mean mean, एक डोमेन की कॉस्ट होती क्या है, टेन डॉलर, ट्वेल्व डॉलर, मतलब पाँच सौ से लेकर सात सौ रुपए तक। कभी-कभी स्कीम भी आती है कि like you will get domain name for two three hundred rupees, right? So in that case, uh, we can think of that कि like there won't be, you know, any domain, any good domain available in the market. But what happens is, like, uh, अभी किसी ने कहा था कि there is a thing called expired domains, कि कोई भी domain, you know, एक साल, दो साल या मैक्सिमम दस साल के लिए रजिस्टर हो सकता है, and you need to keep renewing domain name to get that domain name activated, right? तो डेली, डेली तीन से पांच लाख, छह लाख या कभी-कभी दो lakh domain name daily expire होते हैं, राइट? तो, अ, मैं आपको एक एक्सपायर्ड डोमेन का टूल भी बताऊंगा कि जहां से आप एक्सपायर्ड डोमेन के जेम्स निकाल सकते हैं कि लाइक कौन सा domain name अच्छा है, राइट? साथ में हम इसमें भी बात करेंगे कि like what is a good domain, right? See, I mean in domaining there is one line कि like every domain can be sold, you know, कोई डोमेन बुरा नहीं है, मतलब हर डोमेन बिक सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई व्यक्ति ऐसा भी है ना कि जो domain name ही बुरे, बुरा सोचता है, you know, bad domain name सोचता है, राइट? जो अब, अब, अभी जब गुड domain name क्या होता है, जब आपको इसकी डेफिनेशन पता चलेगी, then you will realise कि बैड domain name ये ये हो सकते हैं, ठीक है। नाउ डेली एक्सपायर डोमेन जो एक्सपायर होते हैं उसमें भी एक अपॉर्चुनिटी है domain name को रजिस्टर करने की। अगर आपके माइंड में कोई न्यू domain name आता है, और कई बार अब uh, कोई ऐसा बाई चांस ऐसा डोमेन हो सकता है जो फ्री हो, राइट, अवेलेबल हो, अच्छा नाम। तो, अ, domain name में एक टर्म यूज होती है हैंड रजिस्टर। हैंड रजिस्टर जब भी मैं टर्म यूज करूँगा उसका ये मतलब होगा, या मैं हैंड रज यूज करूँगा या मैं फ्रेशली domain यूज करूँगा, तो उसका ये मतलब होगा कि domain name अवेलेबल था और मैंने उसे, अ, रजिस्ट्रेशन प्राइस पे बुक किया। It can be 600, 700, 1000 rupees, जो भी कंपनी का जो भी रेट चल रहा है, जो भी domain सेलिंग कंपनी है, like GoDaddy, Big Rock, name dot com, whatever, right. And if I say I bought some domain from aftermarket, right, that means I bought a domain from secondary market. That means कि किसी ने न्यूली रजिस्ट्रेशन प्राइस पे फ्रेश अवेलेबल domain बुक किया. Now he is holding that domain and, and I bought that particular domain name from him, right? That is called buying domain name from aftermarket या secondary market, I can say, right? जैसे होता है ना कि शेयर मार्केट में भी कंपनीज एक आईपीओ निकालती हैं, फिर उसके बाद जो स्टॉक्स हैं, जो शेयर्स हैं, वो सेकेंडरी मार्केट में बाय सेल होते हैं, राइट? हम ही लोग एक दूसरे को बाय सेल कर रहे होते हैं, and same goes for domain names, right? तो अब आप सोचिए कि, अ, I mean ये Domain Aftermarket इंडस्ट्री होगी क्यों जब फ्रेश domain name रजिस्टर हो सकते हैं, राइट? तो ये domain name, I mean domain aftermarket industry की जरूरत क्या थी, राइट? जरूरत क्या थी कि इसे Domain Aftermarket के अलावा domain name इन्वेस्टमेंट भी बोलते हैं, राइट? कि you invest on certain domain name and you resell them. Like मैं एक बात बताता हूँ, right? Earlier, I mean there can be many people who used to hoard, who used to block, uh, premium mobile numbers. जैसे लास्ट में 4 बार चौके आ गए, 4 बार 6 आ गया, या 6 टाइम 6 आ गया, या, uh, it could be like this nine eight double one seven eight six seven eight six, nine eight double one one oh eight one oh eight, one zero eight, one zero eight. तो ये जो 108, 786, ये I mean these are premium things. जैसे कोई घर का एड्रेस भी ढूंढते हैं तो वो ढूंढते हैं 51 हो, 51 नंबर, 11 number, right? People avoid 13 number, right? तो ऐसे लोगों ने गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन व्हीकल के नंबर भी वीआईपी नंबर होल्ड किए हैं एंड मोबाइल नंबर्स भी, राइट? तो domain name लोगों ने इसको एक एसेट की तरह ट्रीट करना स्टार्ट किया, like we treat, uh, land, buildings, plot, flat, apartment etcetera, right? What people do, अगर लोगों को रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना है तो people buy land, people buy plot, people buy, uh, whole building, and वो अपने पास रखते हैं 20 20 30 30 100 100 प्रॉपर्टी लोगों के पास होती है। फिर after that they resell them.
To any end user और किसी दूसरे प्रॉपर्टी डीलर को देते हैं, राइट। एंड वही प्रॉपर्टी डीलर फिर आगे उसको रीसेल करता है टू अर्न मनी, राइट। अब उसने अगर कोई सत्तर लाख की प्रॉपर्टी ली है तो मार्केट अगर डाउन हो गया तो हो सकता है कि उसे साठ लाख या पचास लाख की बेचनी पड़े, राइट। तो लोगों ने domain name को भी एक वर्चुअल एसेट की तरह ट्रीट करना स्टार्ट कर दिया, राइट। रियल एस्टेट तो थे, अब रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना कितना महँगा है। I mean it could be any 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 amount, but domain names are just ten dollar. I mean there are some uh, C C T L Ds, मतलब country code level domain names, जैसे डॉट I N होता है, dot U K is there, dot co is there, right. Sometime you get those domain names for two dollar. And uh, कुछ एक्सटेंशंस ऐसे भी हैं लाइक डॉट टी के के अलावा कुछ और भी हैं जो you get free. I mean हालाँकि उसकी कोई वैल्यू नहीं है, इतनी पॉपुलर साइट कहीं नहीं है, you get those domain names for free, right. तो dot com is a king, right. हम डॉट कॉम पे बात करते हैं और when you are a beginner you should focus only on dot com because dot com has global reach. I mean, you can sell your dot com domain names to any anyone in the world, right? Suppose you have you have an uh, IN name, right? So dot IN domains क्या है? You can sell that particular domain name to Indian user only, right? हाँ, I mean there are some exceptions. लोगों ने कनाडा में, यूएस में, वहाँ भी लोगों ने डॉट इन यूज करना स्टार्ट कर दिया है। कुछ ऐसे हैं लोग, right? Like people are using dot I O, input output, I mean है तो वो इंडियन ओशन का नाम, बट लोगों ने उसे डॉट इन इनपुट आउटपुट बनाकर यूज करना स्टार्ट कर दिया है। टेक इंडस्ट्री ने जो ए आई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या वर्चुअल रियलिटी में लोग काम करते हैं, फाइन। एंड अब ये कंसेप्ट आया लोगों के माइंड में, यार टेन डॉलर का तो नहीं है, लाइक बुक कर लेते हैं बहुत सारे नाम, right. Ten dollar into hundred, thousand dollar. अगर मैं मतलब उस टाइम की बात करूँ तो तब थर्टी थर्टी रुपीज का डॉलर होता था, right. It came around thirty thousand rupees, ठीक है ना। तो अब थर्टी थाउजेंड रुपीज में उससे हंड्रेड डोमेन मिल रहे हैं। अगर उसने डोमेन तब अच्छे से छांटे हैं, उसकी सिलेक्शन अच्छी रही है, तो अब क्या है कि like to renew a domain name you have to pay just that amount जो भी रजिस्ट्रेशन में दिया आपने, लाइक like उस टाइम में जो भी था, आज के टाइम में बात करें तो दस बारह डॉलर है, मतलब छह सौ सात सौ रुपए में, आठ सौ रुपए में you will get a domain name. तो आज की डेट में भी मैं बात करूँ तो टेन domain name अगर आपको रखना है तो it will cost you eight thousand rupees a year, right. And what people Try, I mean they try to sell that particular domain name within one year या एटलीस्ट विद इन टू इयर्स, ताकि हर साल रिन्यूअल करवानी ना पड़े, राइट। तो that's why it, I mean this was the reason this concept born कि लोगों ने डोमेन होल्ड करने स्टार्ट किए, अ, हजारों नेम, लाखों नेम इवन लोगों ने होल्ड करने स्टार्ट किए, बड़ी बड़ी कंपनीज आई, you know billions of name है। आई मीन कोई भी एक बंदा सारे डोमेन को नहीं बुक करा सकता, राइट, ठीक है ना। और सारे domain name अगर मुझे बुक करना है तो सारे domain name उसके माइंड में भी नहीं आएँगे, राइट। तो कॉन्सेप्ट यहाँ से आया। अब लोग क्या करते हैं, लोग, अ, domain name बुक कर लेते हैं और उस domain name को रीसेल करते हैं। किसको? दो टाइप के सेलिंग होगी। एक सेल करते हैं एंड यूजर को, एंड यूजर मींस जिसने वो domain name एक्चुअल यूज करना है, राइट। जैसे हम घर एंड यूजर को बेचते हैं। अब एक होते हैं रीसेलर्स, जब हम रीसेलर को बेचते हैं मतलब दूसरे डोमेनर को बेचते हैं। In case of property we sell property to different, uh, dealer, different property dealer, and obviously बात है कि property dealer will never give you good rates because he has to also earn some profit on that particular property, right? Domain name में भी यही होता है। If you want to, uh, sell it, there are two kind of buyer. One is, uh, uh, end user जिसको एक्चुअल में यूज करना है, another one is reseller, I mean जिसको आगे रीसेल करना है या वो भी शायद किसी और डोमेनर को बेचे, राइट। तो पैसा कहाँ से बनता है? एंड यूजर से, राइट। एंड जब भी मैं, you know, जब भी मैं कहूँ पैसा बनता है तो don't, I mean take it as कि ये क्विक रिच वाली स्कीम है कि ओवरनाइट आप, you know, ऐसा नहीं है। This is also serious business, right? जहाँ पे I mean there are many people who are doing, uh, full time, कुछ लोग पार्ट टाइम करते हैं, कुछ लोग सिर्फ वीक में दो तीन घंटे बैठते हैं और कुछ डोमेन सेलेक्ट करते हैं और बुक कर लेते हैं, राइट। एंड इसके अलावा see after this session you will also know how to select a good domain name. It's not necessary you, uh, you know play in this race, in this, uh, business. आप डिजिटल मार्केटिंग में हो, किसी भी फील्ड में हो, आपको पता चलता है कि अच्छा डोमेन क्या होता है। You can suggest to your clients as well, right. तो I mean suppose मैंने टेन domain name ले लिए, अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि यार वो मेरे पास आएगा कैसे, राइट। अब हम उस स्टोरी पे बात करते हैं। मैं स्क्रीन शेयर करता हूं अपनी। I mean, uh, ये आप सबको मेरी स्क्रीन दिखाई दे रही होगी।
कोई भी एक एक यस आ जाए।
Yes.
Fine, thank you. Now अब आ, मैंने गोडैडी क्यों चुना? इंडिया में और भी बहुत कंट्री में जब किसी एंड यूजर का domain बाय करना होता है तो वो जो वेबसाइट उसने सुनी होती है, you know, जो टीवी में ऐड आ रही है, रेडियो में ऐड आ रही है या न्यूज़पेपर में आ, आ रही है ऐड, तो वो उसको ओपन करता है, लाइक गोडैडी। इसके अलावा एक टीवी में ऐड देने वाली एक और कंपनी है बिग रॉक, अगर आपने ऐड देखी हो तो big rock dot I N, right. तो, तो अब जो एंड यूजर है वो यहाँ पर आएगा। कहानी ऐसे स्टार्ट होती है। सपोज domain नेम क्या है, एक बिजनेस का नेम है या एक किसी एक इंडिविजुअल ब्लॉग का नेम हो सकता है, आ, या किसी ई कॉमर्स स्टोर का नेम हो सकता है, या आपकी अपनी पर्सनल वेबसाइट का नाम हो सकता है, like Jay Paudyal dot com, like Ravindra Kumar dot com, right, like Abhishek Gupta dot com. It could be anything, anything, right. अब स्टोरी कहाँ से स्टार्ट होती है domain को एक्वायर करने की? Like whenever you plan to launch a website, you need to think of a domain name, right. तब आप domain नेम कैसे ढूंढते हो? तो आप में से कोई एक मेरे साथ वॉलंटियर कर सकता है, आ, कोई भी एक आ, वो बताएँ कि मैं ये बिजनेस स्टार्ट करना चाहता हूँ, लाइक स्पोर्ट्स का मान लेते हैं, तो आप मुझे सजेस्ट करो कि स्पोर्ट्स का अगर मैं स्टोर ओपन करना चाहता हूँ तो कौन सा domain मेरे लिए अच्छा होगा? Yes Shivratan,
Hello sir.
Hello, या टेल मी।
Sir actually मेरा मेरा स्पोर्ट्स का तो नहीं है, एक्चुअली मुझे वेब थ्री में जाना है, क्रिप्टो वगैरह में।
कोई नहीं, आप you you tell me name की, लाइक आप अपनी कंपनी का नाम क्या रखना चाहते हो, आप मुझे नाम बताओ, मैं नाम ढूंढूं।
ये एक्चुअली थोड़ा मेटावर्स से रिलेटेड है, तो मैं नाम सोचा है मैंने पेपी पोनी।
पेपी,
पोनी।
इसकी स्पेलिंग यही है,
हाँ।
P O
N Y.
N Y,
हम्म।
ये पेपी पोनी। अब अगर इनको नाम लेना है तो ये ऐसे साइट पे जाएँगे। क्या आ रहा है यहाँ पर? पेपी पोनीज टेक, ठीक है ना।
टेकन है। हम्म।
अब पेपी पोनीज टेकन है, राइट। अब मुझे नहीं पता पेपी पोनी डॉट कॉम पे क्या है, मैं फिर भी इसको दूसरी स्क्रीन में खोल के दिखाता हूँ, राइट। पेपी पोनी डॉट कॉम मैं ओपन कर रहा हूँ, I want to check it कि इसमें आखिर है क्या, क्या लिखा हुआ आ रहा है।
ऑलरेडी रजिस्टर ये बोल रहा है कि आप परचेज करो यहाँ से।
हाँ, ये ब्रांड बग, ये आपका domain name है क्या?
नहीं नहीं, मेरा नहीं है ये।
अच्छा, तो ब्रांड बकेट एक वेबसाइट है जहां पर लोग ब्रांडेबल domain लिस्ट करते हैं। ब्रांडेबल मींस जिस domain name को ब्रांड बनाया जा सके, राइट। तो किसी ने peppy dot com two four nine five में रजिस्टर, सॉरी, रीसेल पे लगाया हुआ है। There are two kind of possibilities, इधर कि इसने ये domain हैंड रेज किया हो या इसने आफ्टर मार्केट से कि, किसी से सौ दो सौ डॉलर में ये domain बाय कर लिया हो, इवन पाँच सौ डॉलर में domain बाय कर लिया हो, तो उसने ये domain name सेल पे लगाया हुआ है two four nine five dollar पे। यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है इंक्वायर, यहाँ पर एक बाय now, right. तो एक मिनट, हाँ, तो अगर मैं ये देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, what, what do I get a premium domain name, ये वो, मतलब domain के लिए जो भी बखान करना है वो उन्होंने यहाँ पर कर दिया, राइट। उसके बाद if I click on buy now, तो मेरे को बाय now के लिए आएगा, क्रेडिट कार्ड वगैरह डालने के लिए आएगा, और, और ये मैं domain name बाय कर लूंगा अगर मेरा बजट इतना होगा तो। Got my point? If I want to inquire this domain, कि मैं इंक्वायरी फॉर्म फिल कर सकता हूँ, hey if, if you want to, uh, I mean I want to offer you thousand dollar for this domain name, अगर आप हजार डॉलर ऑफर करना चाहते हो तो क्या पता वो दे दे, उसका domain बिक ना रहा हो, या I mean we don't know actually, right. तो उसके लिए इंक्वायरी का फॉर्म है, राइट। अब जिसने peppy pony dot com domain book किया होगा उसको अगर मैं अभी बाय now कर लूं तो उसका वो domain सेल हो जाएगा, राइट। जो भी ब्रांड बकेट की कमीशन है वो काट के उसको वो पैसा उसके बैंक में ट्रांसफर हो जाएगा, राइट। एक तो ये स्टोरी होगी। दूसरी स्टोरी, अभी जिन्होंने कहा कि मुझे पेपी पोनी डॉट कॉम नाम रखना है, अब ये नाम नहीं है, अब आप क्या करोगे?
अभी मैं सोच रहा हूँ एक्सटेंशन चेंज कर दूँ तो हो जाएगा क्या?
हाँ, अभी हो सकता है ये सोचे पेपी पोनी डॉट इन ले लेता हूं, या सोचे नहीं यार मैं तो ग्लोबल साइट बनाने का प्लान कर रहा हूं, right, because crypto is a global thing. अब डॉट इन यहाँ पे अवेलेबल है वन फोर्टी नाइन रुपीज का, right, but he can't buy dot in. Getting a point? Suppose करो अगर, अ, मस्टर्ड ऑयल का कोई ई कॉमर्स स्टोर होता या हनी का ई कॉमर्स स्टोर होता तो I mean वो domain ले सकते थे डॉट I N के साथ, because India में स्टोर है, इंडिया में बिजनेस है, और बाद में जब ग्लोबल करना होता तब देख लेते।
राइट। अब यहाँ पे और ऑल्टरनेट्स क्या है, you know, जब ये एक टेक नेम हो गया, आप हाँ, हाँ, हम समझते हैं कि अगर ये क्रिप्टो का कुछ करने जा रहे हैं तो ये एक टेक्निकल थिंग करने जा रहे हैं, तो टेक, टेक्नोलॉजी में जो डॉट कॉम के बाद जो पॉपुलर है एक्सटेंशन वो है डॉट आई ओ। कभी-कभी लोग डॉट को भी ले लेते हैं, डॉट नेट भी ले लेते हैं। I try dot net also, right. वो उतने का था, हाँ, this domain name is available. देखो peppy pony dot name is available, add to cart कह रहा है 1079 रुपीज में मैं डॉट नेट डोमेन खरीद सकता हूं। अब दो चीजें हो सकती है, या तो ये डॉट कॉम बाय करें, अ, ढाई हजार डॉलर देकर जो करीब डेढ़ लाख रुपए के आसपास होता है, या वो पेपी पोनी डॉट नेट में स्टार्ट कर लें, या दूसरा ऑप्शन है dot I O. Dot I O भी आजकल चलता है, राइट। डॉट आई ओ भी अवेलेबल है, ये चार हजार पांच सौ दस रुपए का, राइट। डॉट आई ओ की रजिस्ट्रेशन थोड़ी महंगी है, राइट, डॉट कॉम के मुकाबले, राइट। इसके अलावा अगर इनकी मान लो सोचते हैं कि इनकी नो प्रॉफिट की कोई कंपनी होती तो ये डॉट ओ आर जी भी ले सकते थे। गेटिंग माय पॉइंट? हम देखते हैं dot O R G, dot O R G is also free for nineteen, oh sorry, available for ninety nine rupees. मतलब दो साल के लिए इकट्ठा बाय करना होगा तब आपको पहला साल नाइनटी नाइन रुपीज का मिलता है, राइट। नाउ अब इनके पास ऑप्शन क्या है, या तो ये डॉट आई ओ लें, या तो ये डॉट को लें, या तो ये डॉट नेट लें, राइट। बेस्ट कौन है, आपको भी पता है कि बेस्ट है डॉट कॉम, राइट। तो डॉट कॉम है तो आई मीन वो dot com is a king, right. अब ये सोचते हैं नहीं यार मैं ये नहीं लेता, मैं क्या करता हूँ पेप, अ, पेपी पोनी ग्लोबल डॉट कॉम देखता हूँ। You know, अगर आपने पेपी पोनी नाम सोच लिया है तो you will look for some alternate, you will, you know prefix और सफिक्स सम वर्ड। जैसे sometime people do peppy pony online dot com या पेपी पोनी ग्लोबल या पेपी पोनी इंडिया या पेपी पोनी इंटरनेशनल डॉट कॉम या peppy pony crypto dot com. I mean there could be n number of variations of this domain name, right? Suppose Peppy Pony एक फूड स्टोर होता तो लाइक हम क्या कर सकते थे, पेपी पोनी फूड डॉट कॉम। अगर पेपी पोनी नहीं मिल रहा तो peppy pony food dot com, right. वो भी नहीं मिल रहा तो peppy pony healthy food dot com. अगर वो हेल्दी फूड होता तो अब देखो हो क्या रहा है, domain नेम लंबा हो रहा है, peppy pony healthy food dot com. Suppose अगर मैंने तीन चार वर्ड के डोमेन लिए हैं, if I want to say this domain name to anybody या कहीं लिखना भी है तो ये लंबा हो जाएगा ना कि peppy pony healthy food dot com. I mean इसका मतलब कि domain should be short, short या कम से कम ऐसा हो कि जो मेमोरेबल हो, राइट। अब इनके पास एक ऑप्शन और है, ये मैं बता देता हूं, पेपी पोनी के अलावा ये द पेपी पोनी डॉट कॉम भी रख सकते हैं, ठीक है ना। The peppy pony dot com भी अवेलेबल है। आप क्या करेंगे, ये कॉम्प्रोमाइज करेंगे, या तो ये पेपी पोनी नाम ही चेंज कर देंगे, गेटिंग ए पॉइंट, या तो वो द पेपी पोनी ले सकते हैं, या the peppy pony, sorry peppy pony global dot com लेकर सपोज इन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया, ब्लॉग स्टार्ट कर दिया, जो भी बनाए इन्होंने स्टार्ट कर दिया, राइट। कल को इनको इनकम अर्न होनी स्टार्ट होती है तो ये क्या करेंगे आप मुझे बताओ। हेलो,
मैं जो मैं।
तो सर ये डॉट कॉम को अप्रोच करके बाय कर सकते हैं।
डॉट कॉम के बिल्कुल बाय करेंगे, क्योंकि ढाई हजार डॉलर डेढ़ लाख रुपए मान लो इ-, इन्होंने, अम, अ, अस्सी नब्बे हजार या लाख डेढ़ लाख रुपए की अर्निंग करनी स्टार्ट कर दी, या इन्होंने कुछ ऐसा कंसेप्ट बनाया दो महीने के अंदर ही फंड रेज हो गया। शार्क टैंक आता है ना, शार्क टैंक इंडिया, मान लो दो महीने में इनको फंड रेज हो गया या किसी से फंड मिल गया, तो वो domain name बाय कर लेंगे। क्यों यार, द पेपी पोनी से, पेपी पोनी ग्लोबल से अच्छा नाम है peppy pony dot com. Anyway right, suppose करो ना, अ, मैं एक नाम का एग्जांपल देता हूं कि हम किसी को कहेंगे, अ, किसी का नाम होगा सुनील कपूर, वो उसे याद रहेगा जो हम है। किसी का नाम लंबा होगा ना, मतलब अद्वैत्य सिंह चट्टोपाध्याय, मतलब भूल जाएगा वो नाम, भूल भी जाएगा। इस नाम में स्पेलिंग की देखो ना कितनी सारी वो हो सकती हैं, राइट। तो ऐसे domain names भी होते हैं। जब फेसबुक ने अपना, आ, आ, domain स्टार्ट किया था, उसका domain था द फेसबुक डॉट कॉम। उनको फेसबुक डॉट कॉम जब उन्होंने स्टार्ट किया ना, फेसबुक डॉट कॉम उनको नहीं मिला, बट उनका वो प्रोजेक्ट था, वो पैसा नहीं डालना चाहते थे, उन, उन लोगों ने the Facebook dot, the Facebook dot com से अपना बिजनेस स्टार्ट किया। जब बिजनेस चल गया, then they went and acquired Facebook dot com. You know, आप देखना फेसबुक डॉट कॉम की स्टोरी विकिपीडिया में होगी। I mean the most expensive domain name जब आप डालोगे विकिपीडिया में, you will get a page जहां पे ये स्टोरीज होंगी कि कौन सा domain किसने कितने में बाय करा, राइट। तो फेसबुक डॉट कॉम अब ले लिया। अब फेसबुक डॉट कॉम पॉपुलर होता गया, पॉपुलर होता गया। अब लोग क्या टर्म यूज करने लगे, एफबी। यार एफबी में आ जा, एफबी में लाइव चलते हैं, एफबी में क्लास चल रही है, मैं एफबी छोड़ रहा हूँ, you know. तो फेसबुक को एफबी डॉट कॉम भी बाय करना पड़ा। गेटिंग ए पॉइंट? तो उसको एफबी डॉट कॉम भी बाय करना पड़ा, क्योंकि जिस नाम से लोग, जो आपकी आइडेंटिटी क्रिएट हो रही है, आपको सारे नाम प्रोटेक्ट करने होंगे। और अगर आपके पास पैसा है तो बिल्कुल करना होगा। ये शायद सौ करोड़ से ज्यादा का बिका था या फेसबुक डॉट कॉम, देखना पड़ेगा वो। I mean उसने ये लिया, राइट। बहुत सारी कंपनी है जिन लोगों ने द से स्टार्ट किया बट उन्होंने बाद में द हटाया। इसीलिए ये भी जब द पेपी पोनी से स्टार्ट करेंगे, कल को पॉपुलर होंगे, या तो वो domain name इन्वेस्टर या डोमेनर इनको खुद ही अप्रोच करेगा, sir I have a domain name peppypony dot com, are you interested, और उसको फायदे बताएगा। पहला फायदा तो यही होगा कि ये domain name शॉर्टर है, छोटा है, you know. और अगर आप बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गए और पेपी पोनी डॉट कॉम वाले ने देख लिया आपको, तो वो हो सकता है कि आपके डोमेन के रेट भी बढ़ा दे, अपनी साइट पर डाल देगा चार हजार पांच हजार डॉलर। I mean धंधे में भी यही होता है ना कि अगर you know क्या कहते हैं कि कोई लैंड है तो मान लो बीस लाख का रेट चल रहा है, जब आपको पता चलता है नहीं इसको फैक्ट्री खोलनी है या इसको you know to corner या थ्री कॉर्नर लैंड चाहिए, तो आप उसे पांच दस लाख रुपए ज्यादा बोल देते हो और वो आपको दे भी देता है, ठीक है ना। नाउ यहाँ पे क्या होगा, अब दो बातें हो सकती हैं। अगर इन्होंने द पेपी पोनी डॉट कॉम से स्टार्ट किया तो पेपी पोनी डॉट कॉम वाला साल दो साल बाद इनको अप्रोच करेगा, या ये खुद पेपी पोनी को अप्रोच करके वो domain name एक्वायर कर लेंगे। बात समझ में आई आपको कि भैया domain name तो आप कुछ भी ले लो, ये मुझे अभी ये पेपी पोनी नाम लेकर आ गए, राइट। अब हम गूगल करते हैं कि पेपी पोनी है क्या। ये देखो, देख रहे हो आप, पेपी पोनी ये है, पेपी बास्केट, पेपी एक वो है, क्या कहते हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहा है, तो पेपी पोनी नाम से आ, कोई ग्राफिक कह सकते हो, कोई आ, कोई इसकी एनएफटी ला सकता है, राइट। तो I mean अगर मैं इमेजेस में जाऊं तो मुझे पता चलेगा पेपी पोनी नाम की चीज है, जो कि ये आपको जो कैरेक्टर दिखाई दे रहा है वो है, राइट। पेपी पोनी ये इसने अपना लोगो बना रखा है, ये पेपी पोनी वही है जो पेपी पोनी डोमेन बेचना चाहता है, राइट। ये पेपी पोनी देखो टी शर्ट पे है, ये पेपी पोनी का कोई अवतार होगा, राइट। तो अब कल को पेपी पोनी क्रिप्टो में एनएफटी में पॉपुलर अगर हो जाता है तो वो ढाई हजार डॉलर भी बहुत सस्ता है, you know, ये बीस हजार डॉलर में भी ये domain name सेल हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, राइट। अब लोग क्या करते हैं, यही स्पेकुलेट करके किसी को पता चला यार पेपी पोनी नाम से कोई आईसीओ आने वाला है या कुछ भी आने वाला है, कोई चीज आने वाली है, तो वो ढाई हजार डॉलर में भी डोमेन बाय कर देगा, क्योंकि one point five lakhs rupees is nothing अगर उसे यूएस में किसी को, किसी बिग कंपनीज को सेल करना है, राइट, ठीक है ना।
हाँ ऐसे होगा, राइट। अब पेपी पोनी जैसे बहुत सारे नाम हो सकते थे, जो को किसी को भी अपनी वेबसाइट स्टार्ट करनी हो पहले नाम सोचेगा ना, जब नाम सोचेगा या तो वो आपको आउटरीच करेगा, या जब आप एक साइट बन जाएगी आपकी तो वो उसका आउटरीच करेगा। अब हम ये समझते हैं कि लोग आपको ढूंढेंगे कैसे। मान लो आपके पास पेपी पोनी डॉट कॉम नाम है, तो लोग आपको ढूंढेंगे कैसे कि आपके पास peppy pony global, peppy pony India, the peppy pony है या नहीं है। इसके लिए कोई टूल होना चाहिए ना। तो इसके लिए टूल है, सब नोट करेंगे, डॉट डी बी डॉट कॉम। ये बहुत इंपॉर्टेंट टूल मैंने आपको बताया है जो फ्री है, मतलब इसके पेड, पेड टूल भी है, लेकिन प्रीमियम फीचर इसको यूज करने की नीड नहीं है, राइट। अगर मुझे देखना है कि पेपी पोनी नाम से क्या क्या है तो मैं यहाँ पर वर्ड डालूँगा पेपी पोनी, तो पेपी पोनी नाम से एक ही domain है, ठीक है ना, तो एक ही नेम है। अब मैं इसमें और डालता हूं, अगर किसी ने the peppy pony, peppy pony global लिया होता है तो वो नाम यहाँ पर आता है, राइट। तो कोई भी नाम बताओ, मैं एक डालता हूं लेदर शू, सपोज करो लेदर शूज, सपोज करो लेदर शूज डॉट कॉम मेरे पास है, राइट। और अब मैंने दस साल से domain अपने पास रखा हुआ है, लेदर शू डॉट कॉम को मैंने एक लाख डॉलर में डाल दिया था, सपोज दैट, राइट। इंक्वायरी आई, मैंने मना किया। अब मैं लेदर शू domain बेचना चाहता हूं नाउ, तो how will I find my prospects, right? There are multiple ways. एक लेदर शूज मेरे पास है तो एक तो मैं सिंपली गूगल करूंगा लेदर शू शूज, अरे क्या हो गया, शूज, ठीक है ना। तो इससे मुझे क्या पता चलेगा लेदर शूज वाले लोग कौन हैं। मतलब अमेज़न फ्लिपकार्ट को आप छोड़ो, यहाँ पे मुझे <clears throat> इंडिया मार्ट के छोड़ो, ये है Ellen Cooper India dot com, right. Ellen Cooper एक शू बनाने वाली बड़ी कंपनी है। लेदर शूज डॉट कॉम रखना इसको सूट करेगा, क्यों कि ये बहुत ही अच्छा कीवर्ड है, राइट। इसको एसईओ करके लेदर शूज जब भी कोई गूगल करेगा तो इसको अच्छे रैंक पे लाया जा सकता है, राइट। तो ये अच्छा नाम है, राइट। देखो एक क्या है leather Smith India dot com, ठीक है ना, एक है Shri leathers dot com, right. तो ऐसी एक तो ये तरीका है ढूँढने का। एक है कि अगर मैं मैप में क्लिक कर दूं, गूगल मैप में, ठीक है ना, तो ये जो आ गए ये मेरे बायर हो सकते हैं, Kanpur leather shoes, Punjab leather shoes. मतलब सपोज इसकी वेबसाइट अगर Punjab leather shoes dot com है तो आपको leather shoes dot com approach कर सकते हो अगर इसके पास पैसे होंगे। आई मीन डिपेंड करता है domain आपने कितने का लिया है, किसी डोमेनर्स ने कितने का लिया है, तो he will pay you that amount, right? या अगर आपको किसी और कंट्री में ढूंढना है तो आप लेदर शू यूएसए भी टाइप कर सकते हैं। तो मैप में आपको अभी यहाँ नहीं आ रहा, ऊपर से मुझे कुछ सर्च करके आऊंगा तो मेरे को यूएस की भी वो आ जाएगी। दूसरा तरीका है लेदर, ये डॉट डीबी, डॉट डीबी में मुझे लेदर शूज डालना है। अब आप खुद समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। देखो, एक तो लेदर शूज 29 डिफरेंट एक्सटेंशन में बुकड है, dot D E, dot net, dot co, dot U K, dot U, ठीक है, है। अब लेदर शूज डॉट कॉम आपके पास है तो आप पहले तो डॉट डी ई वाले को, डॉट नेट डॉट वाले को ट्राई कर सकते हो। वो आपको इनकी साइट खोल के देखनी होगी क्या इसमें कोई वेबसाइट है। अब लेदर शूज में क्या हो सकता है, ऑब्वियसली ई कॉमर्स स्टोर। अगर ई कॉमर्स स्टोर में उसकी एक लाख डॉलर की अगर हर साल की, हर महीने की या साल की भी सेल हो रही होगी तो ये आपको दस हजार, बीस हजार, तीस हजार डॉलर आराम से दे देगा। लेकिन ये domain name उससे भी महंगा है, ठीक है। एक तो हो गए, आप इनको अप्रोच कर सकते हो। इनको अप्रोच करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, सपोज करो डॉट नेट, डॉट नेट को कब अप्रोच करोगे आप, पहले अब साइट ट्राई करोगे क्या इसकी साइट में कुछ है, है ये सेल पे लगा है domain name, 1988 डॉलर में कोई बेच रहा है, मतलब अप्रोक्स डेढ़ लाख रुपए हो, हाँ अप्रोक्स डेढ़ लाख रुपए हो गए। इसमें कोई लेदर शूज डॉट नेट बेच रहा है। अब क्या है, अगर मुझे लेदर शूज डॉट कॉम लेना है, मैं देखता हूँ लेदर शूज डॉट कॉम में क्या है, ये मैंने अभी तक देखा नहीं है, right, I am checking that, कुछ नहीं है। मतलब लेदर शूज डॉट कॉम भी किसी ने लिया हुआ है, डॉट नेट भी लिया हुआ है, ऑब्वियसली डॉट और सब लिया हुआ है, राइट। सपोज करो अगर किसी ई कॉमर्स स्टोर को लेदर शू का ई कॉमर्स स्टार्ट करना है, यही नाम लेकर कि कीवर्ड बिल्कुल स्पेसिफिक हो जाए, लोगों को तो याद रहे leather shoes dot com, right. तो अब लेदर शूज डॉट नेट से अगर वो स्टार्ट करता है तो फ्यूचर में उसे डॉट कॉम बाय करना ही होगा, because dot com is king. Sometime आप किसी को you know leather shoes dot in या कॉम नेट भी बताते हो तो गलती से डॉट कॉम खोल लेता है। लोगों की हैबिट है, लोग डॉट कॉम को ही वेबसाइट समझते हैं। जब हम बोलते हैं डॉट कॉम बबल या dot com industry, dot com business, तो dot com is a thing, right. तो अब क्या हुआ, अब देखो, अगर मैं ये बताया था अगर आपके पास लेदर शूज डॉट कॉम है तो आप किस किस को बेच सकते हो। देखो कितनी सारी साइट्स हैं, baby leather shoes dot com, Amit leather shoes, affordable leather shoes, वो चेक करना पड़ेगा इन पे वेबसाइट है कि नहीं है। You know, अब देखो domain लिया है तो इसमें थोड़ा सा काम करना पड़ता है। It's it's like a business, it's not like that कि there are some tools, you book a domain and you put that domain on some tool and it it can be sold. No, आपको टूल्स यूज करने पड़ेंगे, रिसर्च करनी पड़ेगी, सब कुछ करना पड़ेगा, राइट। एक और साइट है fine leather shoes dot com, ओ लेदर शूज, तो मैं इसकी ऐसी साइट खोलता हूँ, जस्ट मैं क्यूरियस हूँ खोलने के लिए कि मैंने खोल के देखा कि फाइन लेदर शूज, सपोज इस पे साइट नहीं है, सपोज इस पे वेबसाइट होती और इसको आपको लेदर शूज बेचना होता तो कैसे बेचते? इसके वेबसाइट्स के कॉन्टेक्ट पे जाते, एक तो तरीका ये है। दूसरा, फाइन लेदर शूज का कोई ना कोई फेसबुक पेज होता, लिंक्डइन पेज होता, ट्विटर होता, कुछ तो होता, उसके थ्रू आप ट्राई करते हैं कि उस कंपनी के मार्केटिंग हेड से बात करने की या उसके सीटीओ सीईओ से किसी से भी बात करने की, जहां पर आप बता सको कि I have leather shoes dot com, if you are interested to buy you can buy this domain name from me for certain price. ठीक है, अब इसके अलावा एक तरीका और है कि ये domain किसके पास रजिस्टर्ड है, अगर उसका एड्रेस आपको ढूंढना है तो एक वेबसाइट है who is dot com. Who is dot com वैसे तो हम गोडैडी में भी देख सकते हैं, नेम डॉट कॉम में भी, कहीं भी देख सकते हैं, बट ये who is dot com के लिए बनाया हुआ है कि अगर आपको यहाँ देखो, यहाँ मैं कोई भी domain name डाल दूं, सपोज मैं फाइन लेदर शूज डाल के मैं who is में अगर क्लिक करूंगा, who is मतलब who is owner of this particular domain name, right. देखो कब रजिस्टर, सेकेंड जनवरी 2012 को, राइट। ये कहाँ रजिस्टर कौन है? इनॉम है, लाइक एक गोडैडी एक कंपनी है, वैसे ही इनॉम है, राइट। अगर मैं नीचे आऊंगा तो नीचे इसने इसको प्राइवेसी किया हुआ है, मतलब अपना नाम छुपाया हुआ है, या आप अपना नाम प्रोटेक्ट कर सकते हो ताकि लोग आपको तंग ना करें, I mean mail भेज के, चिट्ठी भेज के, कुछ भी भेज के, राइट। सपोज मैं इसमें कुछ और टाइप करता हूँ ना, मैं इसमें गूगल डॉट कॉम टाइप करता हूँ ना, गूगल डॉट कॉम सर्च किया, कंपनी नेम क्या आ रहा है, गूगल इसका माइक है, राइट। तो who is dot com ऐसी साइट है जिसमें आप कोई भी नाम डालो आपको पता चल सकता है कि वो नेम किसके पास है। मैं जय डॉट कॉम डालूंगा, मुझे जय डॉट कॉम पता चलेगा ये दुबई में किसी के पास है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कई बार ईमेल एड्रेस भी आता है, तो मैं उसको उस ईमेल एड्रेस पे अप्रोच कर सकता हूँ। कई बार फोन नंबर भी आता है, राइट। लोग अगर डालना चाहें, मतलब मेरे बहुत सारे डोमेन्स ऐसे होंगे जिन पे फोन नंबर आता होगा, ठीक है। तो I mean इसमें नहीं आ रहा, तो कोई तो डोमेन दिखाना पड़ेगा। हाँ, ये देखो आ रहा है ना मेरा proper Jay Paudyal organisation address Pitampura, मेरा फोन नंबर भी आ रहा है इसमें, राइट। यही मेरा फोन नंबर है, ठीक है ना। तो कोई अपनी ये इंफॉर्मेशन छुपा लेते हैं, राइट? अगर आप डोमेनर हो, अगर आपको डोमेन बेचना है तो आपको ये इंफॉर्मेशन छुपानी नहीं चाहिए, ताकि आप उससे कॉन्टेक्टेबल रहो। भाई अगर उस एंड यूजर के पास भी हुई डॉट कॉम की अकल नहीं है ना, तो वो एंड यूजर अपने वेब डिजाइनर को बोलेगा जिसने वेबसाइट बनाई है, यार मुझे ये डोमेन खरीदना है, कैसे होगा बता। तो वो उसको पता होगा, उसको हुई इसकी नॉलेज होगी, वो देखकर बताएगा सर ये डोमेन तो इसके पास है, 2005 से इसके पास है, आप कहो तो मैं इससे बात करूं क्या? गॉट माई पॉइंट? तो फोन करके बात करेगा, भाई डोमेन बेचना है क्या, सिंपल सी बात है, राइट। या तो वो अगर, या तो वो ऐसी वेबसाइट्स में जाएगा जहां पर डोमेन सेल के लिए लिस्टेड होती हैं, लाइक आफ्टरनिक डॉट कॉम। आफ्टरनिक डॉट कॉम वेबसाइट नोट कर लो। आफ्टरनिक मतलब कभी भी आप डोमेन लो, ये एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर डोमेन सेल करने के लिए डोमेन डालना मस्ट है। तो नीचे आप देख रहे होगे इनके जो टाइप है गोडैडी से, register dot com, network solution to cows, Dyna dot dot sir, domain dot com, enom dot com, और भी बहुत सैकड़ों कंपनी से हैं। यहाँ पर डोमेन अगर आप डालते हो तो मिलियंस ऑफ सर्चेस में आप आते हो और ये फ्री है। I mean they don't charge to list your domain name, they charge commission जब आपकी सेल होती है, राइट। तो एक मैंने ये साइट खोली, दूसरी साइट है Sedo dot com, S C D O Sedo dot com, यहाँ पे आप अपना domain name डाल सकते हो, ठीक है ना। तो ये कुछ साइट्स हैं जो पॉपुलर हैं, जहां पर आप domain name डालते हो तो आपके domain name सेल होने के चांसेस हैं, क्योंकि लोग यहाँ पर आकर domain name ढूंढते हैं। सपोज करो मैं लेदर शू मुझको स्टार्ट करना है, तो मैं लेदर शू डालूंगा यहाँ पर सपोज, तो मुझे एक ऑप्शन दिखाएगा, देखो लेदर शू डॉट कॉम आया दो, मेक एन ऑफर। देखो leather shoes dot com domain खरीदने के लिए अवेलेबल है, बाय नाउ का कोई प्राइस नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि मैं अभी खरीद सकता हूं। If I talk about leather shoes dot net, if I click on buy, three ninety eight dollar में ये domain name अभी खरीद सकता हूँ, राइट। बट यहाँ पर आ रहा है मेक एन ऑफर, वो कह रहा है आप अपना ऑफर भेजो, वो कह रहा है मिनिमम आपको दो हजार डॉलर का तो भेजना ही भेजना है। तो what I will do, मैं मेक एन ऑफर में जाकर मैं ढाई हजार डॉलर डाल दूंगा, राइट। मतलब पहले ये देखो, मैंने इसमें एक, चलो इक्कीस सौ डॉलर डाल दिया, ऑफर में क्लिक किया, तो इसका जो ओनर है इसके पास वो ऑफर पहुंच जाएगा कि समबडी ऑफर्ड इक्कीस सौ डॉलर, ठीक है। अब उसके पास ऑप्शन है कि वो इक्कीस सौ डॉलर में बेचना चाहता है तो वो सोल्ड में क्लिक कर देगा, नहीं बेचना चाहता है तो वो कहेगा नहीं थ्री थाउजेंड डॉलर दो। तो ऐसे नेगोशिएशन होती रहेगी। गॉट माय पॉइंट, राइट। अब एक लेदर शू डॉट कॉम को मैंने वेबसाइट खोल दी थी तो भी आया था वहां पर, है ना, आया था ना लेदर शू डॉट कॉम। अगर कोई एंड यूजर खोलेगा, कई भाई करोड़ों लोग डोमेन है कि नहीं है चेक करने के लिए डोमेन में ऐसे ब्राउजर में टाइप करते हैं और सोचते हैं अरे ये डोमेन तो है, चलो कुछ और ढूंढते हैं। तो ये गलत तरीका है। आपको अभी मैंने एक डोमेन दिखाया था ना जहां पे ये ये आ रहा था कि ये डोमेन इस प्राइस पे अवेलेबल है, बाय नाउ, वैसा पेज आना चाहिए। गेटिंग माय पॉइंट, वैसा पेज आना चाहिए। आप इसको आफ्टर लिंक में डालते हो, सीडो में डालते हो, तो वैसा पेज आपको आता है, दिखाई देगा, राइट। आप डाल सकते हो कि मैं इस डोमेन को इतने में बेचना चाहता हूँ, अभी मैं आपको वो दिखाऊंगा। आ, हाँ ठीक है। तो यहाँ पे भी मैं कुछ भी लेदर डाल दूं, कुछ भी कीवर्ड डाल दूं, तो मेरे को ये डोमेन बता देगा कि ये ये डोमेन इस इस प्राइस पे अवेलेबल है। ये देखो लेदर डॉट नेट है उन्नीस हजार पांच सौ डॉलर का, लेदर डॉट आई ओ है बासठ सौ डॉलर। मतलब ये domain names बहुत सारे सेल पे लगे हुए, मतलब लाखों करोड़ों डोमेन नेम सेल पे लोगों ने डाल रखे हैं। ये देखो बीसी लेदर, जीडी लेदर जी, क्योंकि देखो अब किसी का नाम गुरप्रीत सिंह है तो उस कंपनी क्या बनना नाम सोचेगा जनरली, या गौतम स्मिथ है क्या नाम सोचेगा, जीएस लेदर। कई बार लोग अपने उसमें नाम रखना चाहते हैं, जीएस लेदर सोचेगा, या हो सकता है जीएस लेदर का कोई टाइप भी होता हो। गॉट माय पॉइंट. देखो GS leather, GD leather, BC leather, HP leather, मतलब कमी नहीं है, मतलब इतना डोमेन लोगों ने डाल रखा है। ये सारे नए लोग डोमेन में इन्वेस्टर है। इन्वेस्टर कौन है? जिसने एक डोमेन भी खरीद लिया और उसको सेल करने की सोचा, he is domain name investor, right. हम्म, देखो ये बहुत सारे नाम आ रहे हैं, ठीक है ना। अब अब हम बात करते हैं, अभी देखो मैंने रिवर्स स्टोरी चालू किया ना, मैंने आपको ये बताया कि लोग आपके पास डोमेन खरीदने क्यों आएंगे। अभी मैंने डोमेन कैसे बुक करने, कैसे सिलेक्ट करने, या अच्छा डोमेन क्या होता है ये भी नहीं बताया, ताकि आपको समझ में आए कि लोग आपके पास डोमेन खरीदने क्यों आएंगे, आप डोमेन कैसे बेच पाओगे, वो क्या चीज है आप डोमेन बेच पाओगे। देखो कोई भी नाम सोच लो, मेरे पास एक नाम है गैडमो, मेरे पास नाम है, राइट।
मैं गोडैडी में सर्च करता हूँ गैडमो डॉट कॉम, मेरे पास एक नाम है, ठीक है, टेकन है, राइट। सपोज करो ना कोई गैजेट्स और मोबाइल का साइट बनाना चाहता है, राइट, ब्लॉग हो सकता है, it could be e commerce store. अब आपको पता होगा कि कई बंदे जब नाम सोचते हैं तो uh, ये फर्स्ट लेटर ले लेते हैं, जैसे जी ए एम ओ, जी ए एम ओ तो गैमो हो गया, गैमो मतलब कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। तो बंदे कई बार क्या कहते हैं, ये गैजेट से गैड उठाया, मैंने भी यही किया था, मोबाइल का ये उठाया, गैडमो बना दिया। मैं जैसे सोच रहा हूँ वैसे हजारों लाखों लोग सोचेंगे, राइट। अब वो गैडमो डोमेन मान लो अपना बुक करना चाहता है तो वो मेरे पास आएगा डोमेन बाय करने के लिए, मुझे वो ढूंढेगा, राइट। या तो मैंने डोमेन नेम कहीं डाल रखा होगा, या तो वो वेबसाइट खोल लेगा, उसमें मेरा लिखा होगा कि ये डोमेन इतने प्राइस पर है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। आई मीन अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज हैं, राइट। अब हम बात करते हैं, चलो पहले क्वेश्चन लेते हैं कुछ, फिर उसके बाद मैं आऊंगा कि हम अच्छा डोमेन कैसे ढूंढें, एक अच्छा डोमेन नेम क्या होता है, हम उससे बात करेंगे। अभी हमने बात करी, एक स्टोरी बनाई कि लोगों को क्यों डोमेन की जरूरत होगी, क्यों वो आपके पास आएगा, कैसे वो आपके पास आएगा और कैसे आपको देखेगा। यस, कुछ सवाल पूछो ताकि मुझे समझ आए कि कितने लोगों को समझ आए।
सर मेरी एक क्वेरी है। हाँ सर, जैसे आपने बोला कि डॉट कॉम डॉट इन के कंपैरिजन में बेस्ट है, राइट? तो सपोज मैं कोई ऑर्गेनिक रिलेटेड बिजनेस करना चाहता हूँ और जो नाम मैंने सोचा है उसका डॉट कॉम मुझे मिल गया, ठीक है, बट मैंने अभी वेबसाइट बनाई नहीं है, बट उसी नाम से डॉट इन किसी ने वो वेबसाइट बना रखी है डॉट इन पर, तो क्या मुझे उस डॉट कॉम के साथ जाना चाहिए या मुझे वो नाम छोड़ देना चाहिए, जबकि मेरे पास डॉट कॉम मेरे पास है, मैंने रिसेंटली बाई किया है।
हम्म, हम्म, Got your point, got. तो <clears throat> देखिए होता क्या है कि अगर वो जेनरिक नेम है, सपोज करो उसका नाम है और डोमेन का नाम है ऑर्गेनिक अंकल, ठीक है, ठीक है,
जी।
ऑर्गेनिक अंकल डोमेन का नाम है। अभी डॉट इन वाले ने भी, भी दो चार महीने पहले you know ये साइट बनाई है, तो आप बिल्कुल डॉट कॉम ले सकते हो अनटिल एंड अनलेस उसने इस पे ट्रेडमार्क ना लिया हो, राइट। और ट्रेडमार्क इस पे मिलना टफ इसलिए है क्योंकि ट्रेडमार्क के कुछ रूल्स होते हैं कि अ, अगर आप ऑर्गेनिक कोई चीज बेचना चाहते हो, ऑर्गेनिक फूड या इसी की बात कर रहे हो ना आप,
जी, जी।
आप ऑर्गेनिक फूड या कुछ भी बेचना चाहते हो और आपके ब्रांड नेम में ही ऑर्गेनिक वर्ड आ रहा है तो आपको ट्रेडमार्क जनरली नहीं मिलता। जनरली क्या मिलता ही नहीं है। क्यों? इस ऑर्गेनिक वर्ड पर सिर्फ आपका हक नहीं हो सकता। Getting a point?
Okay.
Suppose करो किसी ने ऑर्गेनिक अंकल डॉट इन पे साइट बनाई हुई है और वो बहुत बड़ी साइट नहीं है, तो आप भी ऑर्गेनिक अंकल डॉट कॉम लेकर अपनी साइट बना के आप भी चल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी। हुँ।
या फिर हम यहाँ पे ऑर्गेनिक का ऑर्गा करके या कुछ वर्ड जोड़ सकते हैं।
अच्छा। हुँ, नहीं बिल्कुल सही एग्ज़ाम्पल
क्या कहा आपने?
या फिर जैसे ऑर्गेनिक है, जैसे हम कुछ वर्ड बनाने हैं और ट्रेडमार्क भी लेना है तो ऑर्गेनिक को ऑर्गा करके कुछ हम वर्ड जोड़ लें जिसमें नया न्यू वर्ड क्रिएट करके फिर हम ट्रेडमार्क कर सकते हैं।
बेस्ट क्या हो सकता है, देखो आपने क्या कहा कि ऑर्गेनिक अंकल डॉट इन किसी की वेबसाइट है सपोज, और मैं ऑर्गेनिक अंकल डॉट कॉम की साइट लेकर बना सकता हूँ क्या?
जी।
सपोज आपने बना ली, कल को कोई तीसरा organic uncle dot O R G लेकर साइट बनाएगा, कल को ऑर्गेनिक अंकल बाबा मतलब organic uncle India dot com नाम से साइट बना देगा, तो आपकी आइडेंटिटी कहाँ रही?
जी। हुँ।
Getting a point? तो आइडेंटिटी क्रिएट करने के लिए आपको ब्रांड बनाना होता है। ब्रांड बनता है ब्रांडेबल नेम से। ब्रांडेबल नेम क्या होता है?
हुँ।
जिसका कोई मतलब नहीं होता, या जो इन्वेंटेड ब्रांडेबल हो, जैसे गैडमो है, गैडमो एक ब्रांडेबल नेम है। अगर अब अगर मैं गैजेट मोबाइल्स डॉट कॉम बना दूंगा, कोई डॉट इन बना देगा, कोई डॉट आई ओ बना देगा, कोई डॉट ऑर्ग बना देगा, कोई गैजेट्स मोबाइल बना देगा, कोई गैजेट मोबाइल्स बना देगा। Getting a point? तो मेरी आइडेंटिटी रखने के लिए मुझे ब्रांडेबल नेम लेना होगा।
जी।
और किसी और ने यहाँ पर कहा था कि ऐसा कोई जोड़ के ले लो, वो बिल्कुल सही कहा था। तो तभी मैंने गैडमो नाम सोचा, गैडमो नेम इज ब्रांडेबल, राइट? अब मैं एक बात बताता हूँ।
क्योंकि सर मेरे साथ ना एक बार ट्रेडमार्क के लिए ऐसा सीन हो चुका है, तो मैंने फिर कुछ वर्ड जोड़ के बनाया था सर, देन मुझे उस पर ट्रेडमार्क ईजिली मिल गया था।
हाँ हाँ, जैसे कि कोई कंपनी, ऐसी कंपनी है, मतलब ऐसी वेबसाइट है जहां पर आप ट्रेडमार्क सर्च कर सकते हैं। जैसे मान लो कि आपके दिमाग में आया कि एक नाम आया कि वर्ड आया, फिटकरी वर्ड आया, एफ आई टी करी, कि आप हेल्थ में कुछ बनाना चाहते हो, राइट? अब फिटकरी नाम रजिस्टर्ड है, दिखा आपको ये?
यस।
तो मैं क्या करूंगा, मैं भूल के भी ना तो फिटकरी डॉट इन लूंगा, ना तो कॉम लूंगा, मैं कुछ नहीं लूंगा। फिटकरी ग्लोबल भी मैं नहीं लूंगा,
सर
क्योंकि फिटकरी नेम से ऑलरेडी एक वर्ड ट्रेडमार्क होके रजिस्टर्ड हो चुका है। हाँ बोलिए।
बट सर ये जो क्लास, इसमें मैंने जब ट्रेडमार्क लिया था तो उसने कहा था कि आपकी क्लास उस पर्टिकुलर क्लास में कोई नहीं कर सकता, लेकिन अदर क्लास में जाके वो कर सकता है।
बिल्कुल सही है। फिटकरी करी के नाम से कौन सी क्लास लगती है आपको? फूड की क्लास?
जैसे आई थिंक इन्होंने यहाँ थर्टी मतलब कोई दूसरे सेक्टर में कर सकते हैं आई थिंक।
हाँ, तो अब ये मैंने थर्टी क्लास में लिया भाई, ये मेरा ट्रेडमार्क है, राइट?
और मेरे पास फिटकरी डॉट कॉम भी है, राइट। अभी मैं क्लास की भी बात करता हूं। देखो अब फिटकरी नाम से ये मैंने ले लिया। सपोज आ, कोई एक ऐसा कोर्स है एफ आई टी, राइट, या एफ आई टी का मतलब फ्रीक्वेंट इंडिपेंडेंट ट्रैवलर भी होता है, राइट। सपोज करो आपने कोई ट्रैवल का प्रोडक्ट बनाया फिटकरी के नाम से, तब आप फिटकरी नाम से उस ट्रैवल की जो क्लास होती है उसमें ट्रेडमार्क ले सकते हो। Getting a point? अब मेरे ऊपर है कि मैं ऑब्जेक्शन उठाऊं ना उठाऊं, राइट। लेकिन जब कोई वर्ड, जब कोई शब्द बहुत पॉपुलर हो जाता है, कोई नाम भी पॉपुलर हो जाता है, बेशक बजाज है, बायजू है, अडानी है, ये नाम भी पॉपुलर हो गए ना। अब क्या है कि या गूगल है सपोज, अब गूगल ने भले ही ट्रेडमार्क दो क्लास में ले रखा हो, अब गूगल के नाम से आप कुछ भी नहीं स्टार्ट कर सकते, ना जूते मसाले कुछ भी नहीं, because trademark में एक चीज कही जाती है कि पॉपुलैरिटी कितनी है, मतलब किसी ने उस मार्क को बनाने में कितना इन्वेस्ट किया है। मैं तो देखो लॉयर ये भी कहते हैं कि अगर गूगल ने कंपनी बहुत बड़ी बना ली, अगर गूगल ने ट्रेडमार्क भी अप्लाई नहीं किया ना, तब भी आप उस नाम से कंपनी नहीं बना सकते। मतलब आईकैन, जो आईकैन डोमेन्स के लिए पॉलिसी बनाती है, उनका ये कहना है कि कोई डोमेन अगर पॉपुलर है, वो बहुत लोग जानते हैं, उसकी बहुत कंट्री में यूजर हैं, राइट, तो अगर वो ट्रेडमार्क ना भी ले और उससे मिलता जुलता कोई domain name ले ले, तब भी वो आपको सू कर सकता है। तो हमने भी बहुत सारे ऐसे केसेस फाइट किए हैं और जीते हैं, जहां पर हमारे पास एक जेनरिक नाम था, राइट। मान लो जेनरिक नाम मैं बोलता हूं भास्कर ज्योतिष डॉट कॉम, ये तो एक सिंपल नाम है, लेकिन भास्कर ज्योतिष वर्ड इतना पॉपुलर था, उसकी बुक्स भी थी, उन्होंने टीवी एड में भी पैसा खर्च किया था, तो Bhaskar Jyotish dot in dot net जिन्होंने भी लिया था उसके ऊपर वो इजीली केस फाइल करके वो domain name उससे ले पाए, भले ही यहाँ पर वर्ड जेनेरिक भी था और ट्रेडमार्क भी नहीं था, तब भी वो ले पाए, क्योंकि वो वही वही काम कर रहा था। बात समझ रहे हैं? हाँ, और, और सवाल बताइए।
सर थोड़ा मेरा सवाल ट्रेडमार्क से रिलेटेड है तो मैं कर सकता हूँ?
हाँ हाँ, कुछ भी करो यार। अभी देखो
तो जैसे यहाँ पे दो टाइप के ट्रेडमार्क दिखाते हैं, एक वर्ड और एक दिखाते हैं वो इमेज, क्या बोलते हैं, नाम ध्यान नहीं आ रहा दूसरा, तो वो हमें कौन सा लेना चाहिए इनके लिए?
कौन सा लेना चाहिए? ये ट्रेडमार्क दिखाई दे रहा है,
यस।
ये भी मेरा ही ट्रेडमार्क है, मैंने इसे क्लास 21 में रजिस्टर किया होम डेकोर वगैरह के लिए, ठीक है ना। जॉयरिका नाम है, राइट। अब जॉयरिका इंडिया, जॉयरिका ग्लोबल, कोई कुछ भी लगा ही नहीं सकता। फिट करी में तो फिर थोड़ा बहुत चांस है ना, क्योंकि करी एक वर्ड है, फिट भी एक टर्म है, भाई जॉयरिका तो इन्वेंटेड टर्म है मेरा, गेटिंग my point. और आ, आ, और जॉयरिका के नाम से हमने पीआर भी कर रखी है।
यस।
आप जैसे बिजनेस बिजनेस स्टैंडर्ड में, एएनआई न्यूज में हमने ये न्यूज में भी डाल रखा है, राइट। बहुत जगह बैकलिंकिंग कर दी, फेसबुक में ऐड चलती है आज को, राइट। अब क्या हो गया, अब इसको कोई इसके आसपास का भी ले ही नहीं सकता। मैं एक बात बताता हूं, अगर कोई ये नाम लेगा ना गौयरिका, सपोज कोई गौयरिका ट्रेडमार्क मेरी ही क्लास में लेता है, I can challenge them ये कहते हुए कि साउंडिंग वो लग रहा है, राइट। इसीलिए फूगल नाम का, डूगल नाम का कोई सर्च इंजन भी आ नहीं सकता वर्ल्ड में, राइट। अब आपने जो सवाल करना है वो सवाल करो।
सर वही जो किस क्लास में करना चाहिए, एक तो इमेज होता है, दूसरा होता है वर्ड ओनली होता है, और एक दूसरा एक और होता है, मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा उसका, तो मैं किस में लेना चाहिए?
अब एक दो तीन चीजें, मैं एक मैं एक चीज बताता हूँ। देखो, एक आ, हम हमारी एक साइट है हिंदी सेवन डॉट कॉम, ठीक है। अब मुझे हिंदी सेवन पे ट्रेडमार्क लेना है। अब देखो हिंदी सेवन, ये तो हिंदी एक जेनरिक वर्ड है, और तो इस पे ट्रेडमार्क लेना कितना टफ है बात। या मैं दूसरे एग्जांपल देता हूँ, headline seven dot com, right, headline seven, इस पे भी इस पे भी ट्रेडमार्क लेना मैं किससे लूंगा?
यस।
मैं ये कहूंगा हमारी न्यूज पोर्टल है उस पर ट्रेडमार्क दो, ये तो खुद ही बक बता रहा है हिंदी हिंदी और हेडलाइन। या मैं कहूंगा कि अर्बन स्किल नाम से हमारा एक वो है जिसमें हम स्किल कोर्स सिखाते हैं, क्योंकि अर्बन वर्ड दोनों वर्ड जेनेरिक वर्ड है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, अर्बन स्किल का लोगो बनाते हैं और अर्बन स्किल के लोगो पर ट्रेडमार्क ले लेते हैं, वो डिवाइस मार्क में आ जाता है। एक होता है वो आया था वर्ड मार्क।
यस, डिवाइस डिवाइस।
वर्ड मार्क मैंने शब्द पे लिया है कि वो शब्द कोई कहीं यूज ही नहीं कर सकता। अगर मैंने, कोई लोग क्या करते हैं, अर्बन स्किल के पहले लोगो बना लेंगे, और मतलब किसी भी वर्ड का लोगो बना लेंगे जिसपे ट्रेड जिसपे ट्रेडमार्क मिलना टफ है, राइट। तो वो उसका लोगो बनाकर पहले ट्रेडमार्क लेते हैं, रजिस्टर्ड होता है, फिर वो दो तीन साल बाद ना उसको बेस बना के ट्रेडमार्क अप्लाई करते हैं कि वी आर सो पॉपुलर, हमें खतरा है कि हमारे इस नाम से कोई और धंधा ना स्टार्ट कर ले, हमारे पास इसका लोगो भी ट्रेडमार्क कर करके एप्लीकेशन डालते हैं, तो कई बार अप्रूव हो जाती है, कई बार नहीं होती, फाइट करना पड़ता है उसके लिए, राइट। तो अभी आ, मतलब हमने एक ट्रेडमार्क अप्लाई किया था नॉलेज कैफे, ये देखो ऑब्जेक्टेड आ रहा है ना,
यस यस
तो ये आप, अ, मतलब मैंने ही अप्लाई लॉयर के थ्रू 2018 को, 3 साल पहले, तो ये इस पे ऑब्जेक्शन आई, लेकिन हमने लॉयर के थ्रू दोबारा फाइट करा। अब फाइट करके अब हमारी एप्लीकेशन अप्रूव हुई। गेटिंग आई पॉइंट? तो अब देखो नॉलेज क्या मिल गया, ठीक है, क्योंकि अब हमने किस शर्त में कहा कि भाई नॉलेज कोई और अलग, कैफे कोई और अलग से यूज कर, कर सकता है, तुम्हारा कोई अधिकार नहीं, तुम्हारा सिर्फ नॉलेज कैफे इस दो वर्ड का एक सिंगल उस पे राइट है, तुम्हारा नॉलेज पे राइट नहीं है और कैफे पे राइट नहीं है, यह कहकर हमें मिला। गेटिंग माय पॉइंट?
ये ना।
हाँ,
ओके।
तो आपको वर्ड मार्क ही लेना चाहिए, डिवाइस मार्क लोगों की जरूरत ही नहीं है। पहले तो वर्ड को सिक्योर करो, लोगो तो सिक्योर होता रहेगा, एक लोगो डिजाइन अच्छा आएगा तो तब आप उसका मार्क ले सकते हो, राइट। और word mark
Sir, excuse me sir, sorry to interrupt. Sir, ये क्लास, क्लासेस के नंबर से क्या मतलब है? हर, हर एक वर्ड का आप सर्च कर रहे हो तो अलग क्लास में शो कर रहा है वो। What does this mean?
इकतालीस class, Yes I I tell you, right. होता क्या है कि ट्रेडमार्क का लेने का कोई एक पर्पस होता है, जैसे नॉलेज कैफे है, वो क्या काम करेगा, ये इधर रेस्टोरेंट हो सकता है, नॉलेज मिलती हो कि आप खा पी रहे हो और कुछ स्क्रीन चल रही है, या फिटकरी है, फिटकरी का पर्पस क्या था कि हमें वो करना है, क्या कहते हैं, ऑर्गेनिक स्टोर रन करना है। ये देखो एक क्लास 30 में मैं चीज दिखाता हूँ आपको, इसी में डिटेल में मैं थोड़ा जाता हूँ। देखो टीएम टाइप वर्ड क्या लिखा हुआ है, ये custard powder, baking powder, cocoa powder, cake mix लिखा हुआ है।
Yes sir.
अब यहां पर ये जो प्रोडक्ट है ना, ये आते हैं क्लास 30 में।
ओके,
मान लो, मान लो कि मैं फिटकरी नाम से अगर फल बेचना चाहता हूं, फ्रूट, वेजिटेबल्स, तो हो सकता है उसकी क्लास
ओके,
राइट। अब ट्रेडमार्क की सारी क्लासेस अगर आपने देखनी है, बहुत इजी है, ट्रेडमार्क क्लासेस इंडिया गूगल करो, ये पेज आ रहा है, ये पेज खोल लो। अब देखो क्ला अगर आपका पेंट है, वार्निश, ये सारे चीजों के लिए आप कोई मार्क लेना चाहते हो, मार्क प्रोटेक्ट करना चाहते हो, वो क्लास टू में जाएगा, राइट। मान लो मशीन है, मशीन टूल है, वो क्लास सेवन में जाएगा। फायर आर्म्स है, बंदूकें हैं, पिस्तौल है, वो क्लास थर्टीन में जाएंगे। बात समझ आया? मेडिकल है, सर्जिकल कुछ है, डेंटल कुछ है, वो क्लास टेन में जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसे क्लास डिफाइंड है, क्योंकि यार एक वर्ड आप लेकर पूरी इंडिया पे तो कब्जा नहीं कर सकते, right.
Yes
तो छोटे छोटे काम कहीं ना कहीं चल ही रहे होते हैं, वो एक ही नाम से कई चीजें चल रही होती हैं। ऑरेंज है, ऑरेंज नाम से कपड़े भी बिकते हैं, ऑरेंज नाम से मोबाइल फोन, टेलीफोन कंपनी भी है, I mean cellular company भी है, राइट, Telephone operator.
yes sir.
अब देखो रबड़ अगर गत्ता इसका काम है तो क्लास सेवनटीन, तो ये क्लास डिफाइन करते हैं। देखो एडवर्टाइजिंग सर्विस है तो क्लास थर्टी फाइव, इंश्योरेंस है तो छत्तीस, ठीक है ना, Telecommunication है तो क्लास थर्टी एट, मतलब एयरटेल ने किस क्लास में ट्रेडमार्क लिया होगा, थर्टी एट में, राइट, सपोज।
Okay okay.
लेकिन एयरटेल के नाम से आप आज की डेट में इंडिया में कुछ और नहीं कर सकते, सिर्फ इसलिए क्योंकि Airtel is obviously known trademark. वो टीवी में इतनी एड देता है, इतनी एड देता है कि वो एयरटेल के नाम से किसी को कुछ स्टार्ट नहीं करने देगा,
Yes sir. Sir but एक कंपनी है आईटेल नाम से, वो एयरटेल और आईटेल काफी रिजेम्बलेंस है दोनों में।
राइट। नहीं, आईटेल और एयरटेल साउंडिंग सेम नहीं जा रहा ना। और हाँ, कोई फेयरटेल नहीं स्टार्ट कर सकता, फेयरटेल, बात समझ रहे, फेयरटेल नहीं स्टार्ट कर सकता। और पूछो।
सर एक क्वेरी और है, अगर किसी को ट्रेडमार्क करवाना है तो वो कहाँ से करवा सकता है और अप्रॉक्स कितना एक्सपेंस आता होगा उसमें?
तो ट्रेडमार्क करवाने का एक्सपेंस सात साढ़े सात हजार रुपये आता है, सात साढ़े सात हजार रुपये से लेकर दस हजार रुपये तक आता है। आप क्विक कंपनी में ही देख सकते हो, यहाँ पर वो ये, ये यही शायद करते होंगे ट्रेडमार्क। ये रहा ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन, ये, ये इलेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड मतलब ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज लेते हैं पर क्लास, पर क्लास। दस क्लास लेनी है तो एक लाख बीस हजार रुपये खर्च होते हैं। तो बारह हजार रुपये में ये होते हैं। तो, अ, मतलब मैं जहाँ से ट्रेडमार्क करवाता हूँ वो सेवेंटी फाइव हंड्रेड या एटी फाइव हंड्रेड में करते हैं पर class.
Sir India filing six, six thousand लेते हैं पर क्लास, मैंने एक करवाया हुआ है।
हाँ हाँ हाँ, वो सबके अलग अलग है रेट, क्योंकि एक इसमें गवर्नमेंट फीस होती है, एक ड्राफ्टिंग की फीस होती है, एक लॉयर की फीस होती है, बस सबके अलग अलग,
वो forty five hundred government fees है।
ठीक है।
ओके, thanks.
तो चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं।
अब हम बात करते हैं कि अच्छे domain name कैसे मिलेंगे, राइट। एक तो है कि domain name आप सोचते हो, domain name आपके दिमाग में है, राइट। तो चलो कोई मुझे domain name सोच के बताए, कहीं देखना नहीं है, सोच के बताना है। एजुकेशन रिलेटेड हो, फार्मास्यूटिकल रिलेटेड हो, स्पोर्ट्स रिलेटेड हो, क्रिकेट वाला हो, कुछ भी domain मुझे सोच के बताओ। Domain name बनाओ, कम ऑन।
सर मैंने एक सोचा हुआ है organic Bandhu, organic Bandhu dot com,
Knots Guru Knots Guru for edtech के लिए।
Pro land pro lander sir.
Organic, organic Bandhu,
organic Bandhu dot com.
ये domain name अवेलेबल नहीं है। अब देखो एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आप डोमेनर बनते हैं ना या domain name इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ग्लोबल सोचना है, क्योंकि आपको मा-, देखो आप एक इंडियन मार्केट कैप्चर करना चाहते हो, ये तो नॉर्थ इंडियन मार्केट कैप्चर करना चाहते हो, या आप ग्लोबल मार्केट कैप्चर करना चाहते हो। ग्लोबल कैप्चर करना चाहते हो, ये हिंदी के वर्ड आपको हटाने होंगे, राइट। हाँ, बाबा फिर भी चलेगा, बाबा, गुरु, मंत्रा, ये सब अब इंटरनेशनल वर्ड हो चुके हैं, ये ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में आते हैं, इसका कोई वो नहीं, बट वो बंधु मतलब इस टाइप का नाम फेमस नहीं है, पॉपुलर है नहीं, राइट।
Okay okay yes
तो, अ, जैसे ऑर्गेनिक भाई नहीं सोच सकते। हाँ, ऑर्गेनिक भाई नाम से अगर आपको you know start करना है तो इंडिया में बिजनेस स्टार्ट किया जा सकता है, अच्छा नाम है, कोई भूलेंगे नहीं। ऑर्गेनिक भाई से लिया, ऑर्गेनिक अंकल से लिया, ऑर्गेनिक बाबा से लिया, लोग भूलेंगे नहीं। मतलब देखो domain name, domain name छोड़ो, कंपनी के नेम ऐसे होने चाहिए जो याद रहें, प्रोडक्ट के नेम ऐसे होने चाहिए जो याद रहें। तो प्रोडक्ट के नेम, कंपनी के name, service name, e commerce store, यही तो domain name बनते हैं। Got my point? अब Amazon एक कंपनी है, अमेज़न एक domain name भी है, राइट।
yes
तो नाम ऐसे होने चाहिए जो याद रहें, और ब-, या तो नेम के पर्पस अलग-अलग भी हो सकते हैं, अभी बताऊंगा मैं आपको, राइट। तो ग्लोबल, ग्लोबल आप सोचोगे ऑर्गेनिक मंत्रा आएगा ध्यान, लेकिन ये मिलेगा नहीं। या तो कई लोग ऑर्गेनिक 24 ऐसे भी ब-, बना लेते हैं, ये भी नहीं मिलने का, राइट। तो मतलब ऑर्गेनिक स्टोर कई लोग अपने नाम से बना लेते हैं, जैसे जय ऑर्गेनिक स्टोर, मतलब कुछ भी हो सकता है, राइट। ये अवेलेबल है, तो इस नाम का मैं क्या करूँगा, राइट। तो अब, अब organic dot com store is available for, store dot com is एक करोड़ सत्तासी लाख। हाँ, ये one crore eighty seven lakhs rupees का domain कोई बेच रहा है, ऑर्गेनिक स्टोर डॉट कॉम। तो मेरे को अगर कुछ स्टार्ट करना है तो मैं ऑर्गेनिक स्टोर इंडिया स्टार्ट करूंगा, राइट। नहीं तो मैं कुछ और नाम लूंगा, मैं बताता हूँ कैसे। अब हम इसको ब्रांडेबल नाम बनाते हैं, जैसे ऑर्गेनिक। देखा आपने, आपने बहुत सारे ब्रांड देखे होंगे ना जिन्होंने सी की जगह के लगा दिया है।
Yes sir.
Flipkart उसका एग्जांपल है, फ्लिपकार्ट ने फ्लिप सी लगा के उसने के लिया, उनकी एक्चुअल साइट के है, एक्चुअल वो के है, सी नहीं है। अब ऑर्गेनिक स्टोर करूंगा, मिलेगा तो खैर ये भी नहीं, क्योंकि लोग सी के वो ये भी ये चार लाख तेरह हजार का देखा, ये नाम सस्ता वो नाम महंगा क्यों? क्योंकि इसके नाम में के लगा हुआ है। अब कई लोग क्या करते हैं, ऑर्गेनिक स्टोर्स ऐसे नाम बना लेते हैं, ये अवेलेबल है, राइट। बट ये नाम की स्पेलिंग क्या किसी को याद रहेगी? नहीं रहेगी। आप क्या नाम, मेरे साइट का नाम ऑर्गेनिक स्टोर्स है और ना वो सी की जगह के है और एस नहीं है, वो जेड है, <laughs> याद नहीं रहेगा उसे।
नहीं रहेगी सर।
इवन कोई विजुअलाइज भी करेगा, देखेगा भी तो उसे दोबारा याद नहीं रहेगा, ठीक है ना। तो name should be like this कि उसको याद रहे, रेडियो टेस्ट पास हो, रेडियो टेस्ट पास करता हो। रेडियो टेस्ट का मतलब क्या होता है कि वो नाम अगर रेडियो पे बोला जाए तो लोगों को याद रहे। दस बार बोला जाए, ये तो दस बार में भी मैं बोलूंगा तो भी किसी को नाम याद नहीं रहेगा, मुझे बताना ही पड़ेगा ऑर्गेनिक स्टोर्स डॉट कॉम में सी की जगह के लगाना है और एस की जगह जेड लगाना है, राइट। एक आ, आ, एक आरजे आती है, रेडियो नेम नहीं पता, उसका नाम रोशी है या आरशी है, तो वो जब भी अपना नाम बोलते बताती है, राइट, क्योंकि रेडियो टेस्ट फेल है, है ना।
रोशी,
रे, रेडियो टेस्ट रोशी है ना,
रोशी sir. Yes sir.
RJ रोशी, वो जब भी आती है ना स्पेलिंग बताती है अपनी, हाँ रोशी, हाँ। ये जब भी इसको ध्यान से सुनना, ये हमेशा अपने नाम की स्पेलिंग बताएगी, आर ओ ये, क्योंकि नहीं तो लोगों को समझ नहीं पाएगा। रोशी की स्पेलिंग आप क्या गेस करोगे, आप खुद बता दो। तो रोशी जो वर्ड है वो रेडियो टेस्ट फेल है, ठीक है ना। अब कई बार देखो लोग, अब जैसे मैं बोलूं जय, जय कई बार लोग जे वाई भी सोच सकते हैं, जे आई भी सोच सकते हैं, गेटिंग अ पॉइंट। लेकिन इंटरनेशनली बंदा जे ए वाई ही सोचेगा, क्योंकि Jai is a dictionary word, वो इंडिया में लोग आई भी सोच सकते हैं, तो इसको इतना ज्यादा वो नहीं समझेगा, या तो वो जय टाइप करेगा जय डॉट कॉम या तो जे I dot com, खत्म कहानी, कुछ और वो नहीं टाइप करेगा। तो name should be like this की एक बार बोल दिया तो देखो मेमोरेबल भी हो, छोटा हो, टू वर्ड नाम चलते हैं, राइट, लेकिन वो तीन तीन चार चार वर्ड के भी लोग नाम लेते हैं। तो ये हो गया। आ, हाँ अच्छा, हाँ राइट।
अब ये जो हमारी क्लास होगी ना, उसके बाद आप ग्रुप में रिक्वेस्ट कर लेना कि एक ई बुक दी जाए, मतलब एक हमारी एक पीडीएफ फाइल है जिसमें जो भी मैं आपसे अभी बात कर रहा हूँ वो सारे भी हैं, उसके अलावा कुछ उसमें अच्छे लिंक्स भी हैं, राइट। और उसमें domain name कितने टाइप्स के होते हैं वो भी मैंने डाल रखा है, राइट। जैसे domain name कितने टाइप के हो गए, एक तो ब्रांडेबल नाम हो गया, ठीक है ना। ब्रांडेबल नेम कौन से होते हैं कि जिन पे ब्रांड बनाया जा सके। अगर मुझे ऑर्गेनिक का ब्रांड बनाना होगा तो मैं क्या क्या नाम सोच सक-, सोच सकता हूँ, या मुझे फ्रेश फूड का ब्रांड बनाना है तो फ्रेज, फ्रेज नाम हो सकता है, सिर्फ फ्रेज, you know, मतलब कुछ भी हो सकता है। मतलब वो तो जैसे ग्रोफर नाम था, ग्रोफर्स, राइट। अब उन्होंने नाम कर दिया अपना ब्लिंकिट, ब्लिंकिट पलके झपलाओ झपकाओ सामान आपके पास। स्विगी एक नाम है, स्विगी। अब तो यही होता है ना यार, स्विगी कर दे, बात समझ रहे हो। अब स्विगी क्या बन गया है यार, स्विगी कर दो। पेटीएम क्या है, पे, मुझे पेटीएम कर दो। पेटीएम से पे नहीं हो सकता था, पे अगर पे डॉट कॉम से अगर पेटीएम ने शुरू किया होता, पेटीएम आज पे डॉट कॉम खरीदने का पैसा उसके पास होगा, लेकिन वो पे डॉट कॉम खरीद के उसको चला नहीं सकती। क्यों? आइडेंटिटी खत्म हो गई, राइट। क्योंकि कल को कोई पे इंडिया चला लेगा, पे भारत चला लेगा, तो पेटीएम है, पेटीएम है तो कोई जेटीएम भी नहीं चला सकता, गेटीएम भी नहीं चला सकता। इस नाम से वो कोई पेमेंट गेटवे अब स्टार्ट कर ही नहीं सकता है, वर्ल्ड में नहीं स्टार्ट कर सकता, पेटीएम इतना पॉपुलर है, ठीक है। तो अब अच्छे नाम ढूंढने कैसे, देखो एक साइट है expireddomains डॉट नेट, ये सारे नोट कर लेंगे, ये क्रूशियल वेबसाइट है, इसमें फ्री में अकाउंट खोल सकते हो, सब कुछ फ्री है इसमें, राइट। अब अगर आपको कोई नाम ढूंढना है, जैसे मैं एक्सपायर domain में पहले मैं क्लिक करता हूं, अब देखो ये सारे domain, आज कितने domain एक्सपायर हो रहे हैं, दो लाख पच्चीस हजार five hundred ninety one, right. Deleted domain में मैं जाता हूं, जो नेम डिलीट हो चुके हैं, ये वो वाले नाम है जो नेम एक बार एक्सपायर होके डिलीट हो चुके हैं। देखो लास्ट सेवन डेज में डिलीटेड डोमेन्स कितने हैं, बारह लाख अड़तालीस हजार पांच सौ अस्सी, twelve lakhs domain last seven days में एक्सपायर हुए हैं। अब इसमें से बहुत सारे नाम लोगों ने रजिस्टर कर लिए होंगे। देखो ना इसमें डॉट कैट भी है, डॉट सी जेड भी है, राइट। अगर मैं इसको फिल्टर लगाऊं, इस पे शो फिल्टर, लॉगिन किया, लॉगिन है, फ्री लॉगिन बना सकते हो आप लोग। अब मैं दोबारा डिलीटेड डोमेन्स में जाऊंगा, यहाँ पे देखो, अगर मैं अब मैं फिल्टर में जाऊंगा, मैं कहूंगा भाई मुझे नंबर नहीं चाहिए नाम में, मुझे हाइफन नहीं चाहिए। नंबर नाम वही अच्छे होते हैं जिसमें हाइफन और नंबर ना हो, क्योंकि ब्रांड नेम भी आपने देखे होंगे, ब्रांड नेम में कहाँ मिलता है नंबर, बाई चांस किसी का होगा मुझे याद नहीं आ रहा, पर हाइफन तो बिल्कुल नहीं होता इंडिया में, ग्लोबली नहीं होता, कुछ कुछ कंट्रीज में हाइफन डाल देते हैं, वरना हाइफन नहीं होता, ठीक है ना। नंबर वाले ब्रांड नेम कौन से हैं?
99 एकर्स।
99 एकर्स है, राइट। और, और कौन से हैं? देखो ना कितने कम है।
ड्रीम इलेवन।
हाँ, ड्रीम इलेवन तो इलेवन तो बनता था ना, इलेवन बनता
Car twenty four, car twenty four.
हाँ, twenty four, twenty four hours sale, मतलब नंबर कब आ रहे हैं? जब उनको दिखाना है कि अवेलेबल 24 है, 11 लोगों की टीम बनानी है। अब 99 एकड़ का 99 का फंडा नहीं समझ आया मेरे को। एक फा-, 555 नाम से एक साबुन भी हुआ करता था, ट्रिपल फाइव, और 502 पता का चाहे तो आपको पता ही है, मुझे नहीं पता 502 क्यों नाम रखा है, you know. तो बहुत कम है ऐसे, मतलब नेग्लिजिबल। तो मैंने कहा मुझे हाइफन नहीं चाहिए, एडिशनल मैं जाता हूं, मैं कहता हूं मुझे सिर्फ डॉट कॉम देखते हैं, मैं ये फिल्टर अप्लाई कर रहा हूं, ठीक है ना। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, वो आप खुद अप्लाई करके देख सकते हो। मतलब बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नेम है, जैसे dot D E dot O O R G, बहुत सारे हैं, राइट। तो मैं कॉमन में गया, पहले मैं जे-, सिर्फ ऐसे ही अप्लाई करके दिखाता हूँ इसको क्या आता है। देखो ये नाम आ रहे हैं, ठीक है ना। अब कितने नाम हो गए? फो-, 4 लैक्स अभी भी आ रहे हैं, राइट। मैं इसको और कम करता हूँ, मैं कहता हूँ भाई मुझे तुम वो नाम दिखाओ जो, जो नाम लास्ट 24 आवर्स में डिलीट हुआ हो। बात समझ रहे हो? जो 6-7 दिन जिसको हो गए होंगे वो तो कोई ना कोई ले, ले ही गया होगा। गॉट माय पॉइंट? वो तो देखो नेम एक्सपायर होते हैं ना, कई बार क्या होता है कि, अ, किसी ने domain नेम बुक किया, एक्सपायर क्यों होता है नेम? या तो किसी ने domain नेम बुक किया वो रिन्यू करवाना भूल गया, या कई बार, अ, कंपनी ने जिससे वेबसाइट बनवाई थी उसी ने डोमेन बुक किया था, वो वेबसाइट वाला भाग गया, या पैसे नहीं दिए तो उसने नहीं किया रिन्यू, I mean, या जिस बंदे के नाम डोमेन था वो बीमार हो गया, एक्सपायर हो गया, या, अ, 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 या पागल हो गया, या, वो या कंपनी बंद हो गई, या उसका उस बिजनेस से इंटरेस्ट हट गया, या domain नेम कई बार हजार डॉलर का भी उसने खरीदा हुआ है, पांच हजार डॉलर का भी खरीदा हुआ है, तीन तीन चार चार लाख रुपए के डोमेन वो छोड़ देते हैं।
कंपनी बंद हो गई।
क्यों? क्योंकि अब वो करोड़ों रुपए के काम में आ जाते हैं, खुद लोग भूल जाते हैं। मतलब किसी ने डोमेन बुक किया, वो राइस के इंपोर्ट एक्सपोर्ट में हो गया, अभी सौ पांच सौ करोड़ का माल जा रहा है, खत्म करो जो मैंने टेक्निकल डोमेन लिया था, छोड़ देते हैं वो, इसलिए डोमेन एक्सपायर होते हैं। तो मैं देखूंगा लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स का, और डोमेन कब, डोमेन कब एक्सपायर होते हैं, कब रिलीज होते हैं, रात को साढ़े ग्यारह से दो बजे के बीच में, डॉट कॉम्स, राइट राइट, ठीक है ना। इनकी एक साइकिल होती है। एक जनवरी को मैंने डोमेन बुक किया, एक जनवरी को एक्सपायर होगा, एक्सपायर होने के बाद 45 डेज के ये उस टाइम में जाएगा जहां पर आप उसे रिन्यू करा सकते हो, जिसे हम ग्रेस पीरियड, रिडेम्पशन पीरियड ऐसा वैसे बोलते हैं। फिर उसके बाद वो डिलीशन की पाइपलाइन में जाएगा, पाँच छह, पांच या सात दिन वहां रहेगा, फिर उसके बाद वो रिलीज होता है। You know it मतलब डोमेन एक्सपायर हुआ है तो मतलब उसकी साइट डाउन होनी तो तय है, वेबसाइट बंद हो जाती है, ठीक है ना। और कई बार लोग सोचते हैं यार डोमेन एक्सपायर हुआ है चलो बाद में रिन्यू कर लेंगे, जब अवेलेबल हो जाएगा कौन लेगा, कई बार ऐसा भी लोग सोचते हैं, ठीक है ना। अब मैंने कहा ओनली ट्वेंटी फोर आवर्स, और मैं यहां पर लेता हूं इंग्लिश डिक्शनरी के वर्ड चाहिए। मैं कहता हूं मेरे को वन से लेकर थ्री वर्ड के डोमेन दिखाओ, वर्ड काउंट, ये सब आप अपने आप एक्सप्लोर करना है, आपको पता चल जाएगा। और मैं कहता हूं कि ओनली अवेलेबल डोमेन दिखाओ, जो अवेलेबल है रजिस्टर करने के लिए। कई बार यहाँ पे एक दिन पहले किसी ने रजिस्टर किया वो भी आता है। हाँ, डोमेन रजिस्टर करने के लिए आपको गोडैडी या किसी और साइट पे जाना पड़ेगा, ये सिर्फ आपको डेटा दिखाएगा। अब डोमेन कितने आ गए, ट्वेंटी थाउजेंड। समझ रहे हो मेरी बात? देखो फ्री लासर माफिया आ गया, एक फ्रॉड स्ट्रीट रन आ गया, ठीक है ना। मैं ऐसे और भी काम करता हूँ। अब बारह घंटे तो मैं कर नहीं सकता क्योंकि बारह घंटे पहले डोमेन नहीं मिलेंगे, चौबीस घंटे ही करना पड़ेगा। अब मैं आपको और चीज बताता हूँ। देखो अब आप जब भी आप डोमेनिंग करोगे ना, आपको निश सोचोगे अपनी कि मैं मेडिकल लाइन के डोमेन लूं, डिजिटल मार्केटिंग लूं। जैसे अभी एक भाई ने बताया कि क्रिप्टो का नाम, you know, तो जब आप अब अब पेपी पोनी जो है वो आप में से सबको नहीं पता होगा वो क्या है, वो किसको पता है? जो क्रिप्टो में डील करता है, जो एनएफटी में डील करते हैं, राइट, उनको वो टर्म्स पता है जो वहां यूज होती हैं। डेंटिस्ट में मैं जाऊंगा या मैं सर्जरी में जाऊंगा, बहुत सारी सर्जरी के ऐसे नाम होंगे मुझे नहीं पता होते, पता भी होते हैं तो मुझे ये नहीं पता होती कि उसकी इंडस्ट्रियल वैल्यू क्या है। डेंटल सर्जरी आज ढाई हजार रुपए पांच हजार रुपए में होती है, नी सर्जरी लाख रुपए में होती है, हार्ट सर्जरी इतने की होती है, कॉस्मेटिक सर्जरी कितने की होती है, कौन सी सर्जरी करवाने वाले लोग सबसे ज्यादा अवेलेबल हैं, कौन सी सर्जरी करवाने वाले लोग किस कंट्री में सबसे ज्यादा जाते हैं।
Getting my point? तो ये पॉइंट हमें क्यों पता लगाने हैं? ताकि हमारे डोमेन बिकने के चांसेस ज्यादा हो और अच्छे पैसे मिलने के चांसेस ज्यादा हो। जिसकी सर्जरी ही ढाई हजार रुपए की होती है <laughs> वो बंदा कितने पैसे दे देगा आपको, राइट? मतलब कंपटीशन भी तो बहुत होगा ना। और ब्रेन सर्जरी मान लो काफी महँगी होती है, लेकिन ब्रेन सर्जरी बहुत कॉमन नहीं है, तो इसीलिए तो आप उस टाइप के डोमेन में जाते हैं जो कॉमन है। फार्मास्यूटिकल में आप हो तो आपको पता होगा कि मैं कौन से डोमेन लूं। अगर आपको लॉ की नॉलेज है, आपको पता होगा मुझे कौन से डोमेन लेने चाहिए। अगर आप मतलब आपको जिस चीज की नॉलेज है ना उस चीज में आप जाओ, नहीं नॉलेज है सीखो, सिंपल, राइट। अब क्रिप्टो वर्ल्ड आया है, बिटकॉइन आया है, क्या हमको पता था वो आने से पहले? नहीं पता था। आज हम लोग अवेयर हैं, धीरे धीरे हम लोग अवेयर हो रहे हैं। कल को कोई और चीज आएगी, हम रीड करते रहते हैं, हमारी न्यूज में आता है, सामने आता है, लोग डिस्कस करते हैं, हमको पता चलता है। कई बार लोगों को होता है कि नहीं यार ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डोमेन बहुत अच्छा चल रहा है, तो आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लर्न करते हो कहाँ से? यूट्यूब से, विकिपीडिया से। आपको वर्ड पता चलता है कि कौन कौन से वर्ड आते हैं, मशीन लर्निंग आता है उसमें, डेटा साइंस आता है, तभी तो आप डोमेन निकाल पाओगे, राइट। चलो कंटेंट्स, मैं इसमें लेदर टाइप करता हूँ, लेदर, ठीक है। लेदर वर्ड की बात कर रहे थे हम। Domain name allow list, leather नाम से स्टार्ट होना चाहिए या एंड होना चाहिए या लेदर बीच में कहीं भी आना चाहिए। मैं सोचता हूँ यार हमारी लेदर की कंपनी है, मेरे को पता है कि ब्लैक लेदर है, व्हाइट लेदर है, मतलब जो भी है, मेरे को पता है कौन सा लेदर महँगा होता है और मेरी एक्सपर्टीज है, चलो मैं डोमेन बुक करता हूँ। या आपके रिलेटिव ने या आपके क्लाइंट ने कहा मुझे लेदर वाला डोमेन लेना है कोई जिसमें ये वर्ड आता हो, तो आप यहाँ ढूंढ सकते हो। एक्सपायर्ड डोमेन ढूँढने का सबसे अच्छा बड़ा फायदा क्या है कि कई बार ना उसकी पहले से बैकलिंक बनी हुई होती है, बैकलिंक्स मतलब पहले से ही वो साइट पॉपुलर होती है, तो ये अच्छा होता है कि आप ये देखो, ये टाइम आ रहा है ड्रॉप टाइम येस्टरडे सात बज के छियालीस मिनट, सात बज के छियालीस मिनट में ये ड्रॉप हुआ कल। देखो leather web cams, leather chat, ceremonial leather, rustic leather bag dot com. अब यहाँ पे क्या आ रहा है, ये ये आ रहा है बैकलिंक कि इसके इतने बैकलिंक हैं, इसका डीपी आ रहा है, डोमेन पॉप, ये इसके स्कोर है, ये एल ई लेंथ, कितने कैरेक्टर का डोमेन है, राइट। तो ये डोमेन ऐड कब हुआ इसमें, और ये कुछ रैंकिंग है, डीएनएस स्टेटस वगैरह क्या है, एलेक्सा रैंक क्या है। एलेक्सा तो खैर कंपनी अब बंद ही होने वाली है, उसका अब मायने नहीं रखता उसकी रैंकिंग। तो मुझे दिखा यार ये rustic leather bag dot com अच्छा लग रहा है, you know बोलने में भी अच्छा है, याद भी रहेगा, तो क्या मैं इस डोमेन को भेज सकता हूँ? डोमेन ढूंढना मैंने बताया कैसे, लेदर वर्ड डाला। देखो ऐसे लाखों वर्ड्स हैं, लाखों वर्ड्स के कॉम्बिनेशन है, राइट। मैं तो आपको एक तरीका बता रहा हूं, या तो domain दिमाग से सोच लो, क्या दिमाग से rustic leather bag dot com आपके दिमाग में नाम आता? नहीं आता। कई साल लग जाएंगे you know ऐसे नाम सो, सोचने के लिए। या तो नाम कहीं बोर्ड में देखोगे, सुनोगे तब होगा। एक ये साइट expired domain, जो domain एक्सपायर हो रहे हैं, भाई हो सकता है दो साल पहले किसी को rustic leather bag dot com लेना हो, लेकिन वो किसी और के पास हो, उसने अब छोड़ दिया है और वो domain अब बुक करके आप उसको बेच तो सकते हो। हेलो, अब मैं कैसे पता लगाऊं? ओहो, कैलकाटा लेदर डॉट कॉम भी आ रहा है, ठीक है ना। देखिए वो कैलकाटा अब कोलकाता हो गया है, तो इसमें थोड़ा सा मेरे को डाउट है। अब देखो ये domain name मुझे कौन बताएगा कि ये domain name की कोई वैल्यू है क्या, कोई खरीदेगा, ये मैं कैसे ढूंढूंगा? सिंपल आंसर है इसका, कम ऑन, किसी
आप इसको गूगल पे सर्च करेंगे, जो भी कंटेंट मिलेगा, हो सकता है इसकी कंपनी की होगी, सिंपल।
बहुत बहुत सिंपल, बहुत सिंपल। कोई भी आपको दिमाग में लगे कि यार ये अच्छा नाम लग रहा है, आपको लगे नहीं लग रहा तो कॉपी गूगल में डालो ना। अच्छा बुरा क्या होता है, कई कंपनी ने इतने घटिया नाम रखे होते हैं, लाइक वो कौन सी ट्रेवल कंपनी कौन सी है, आ, अब मुझे नाम भी याद नहीं आ रहा। देखो मुझे मेक माई ट्रिप याद है, क्लियर ट्रिप याद है,
गो आई भी वो।
Goibibo,
वो आई वी देखो कितना टफ नाम है ना, मुझे बाद में याद आया। एक नाम है जो मुझे याद ही नहीं आ रहा। अब याद याद करो, सोचो, जो जो डालो,
Trivago.
ट्रिवागो। अब भाई साहब ट्रिवागो की स्टोरी आप पढ़ना, वो वो टफ नाम है। कैसे, एक तो मुझे ट्रिवागो नहीं याद आ रहा, दूसरा ट्रिवागो की स्पेलिंग बताओ, मतलब एक ग्लोबल ऑडियंस होती है ना, क्या टाइप करेगी, tree T R double E type करेगी या टी आर आई टाइप करेगी? कहीं का कहीं पे किसी कंट्री में बी को वी बोला जाता है, तो ट्रिवागो टाइप करेगी, बी टाइप करेगा, वी टाइप करेगा, कुछ नहीं पता, राइट। इसलिए मुझे वो नाम याद नहीं आया। ट्रिवागो भी ब्रांडिंग बहुत टीवी में उन्होंने की है। उसका जो कैरेक्टर था, जो ट्रिवागो में एक बंदा आता था, वो खुद ट्रिवागो में ही है, तो खुद आके किया, उसमें काफी मीम बने, काफी पॉपुलर हो, वो बंदा पॉपुलर हो गया, लेकिन ट्रिवागो नाम पॉपुलर नहीं हुआ, ठीक है ना। और आई बीबो नाम भी कितना टफ है ना, आई आई है या आई ई वाई ई, मतलब बहुत टफ नाम है। बीबो क्या है, बी आई बी और बी डबल ई क्या है, कुछ नहीं पता चलता। Booking dot com, make my trip dot com, clear trip dot com, easy to remember name, recallable name, right. Now ढूंढते हैं, सिंपल गूगल करते हैं। गूगल में मैं क्या करूंगा, इन वर्ड्स को अलग कर लूंगा। ये देखो रस्टिक लेदर बैग, इसको अलग कर दूंगा, ठीक है ना। अब देखो ये तो प्रोडक्ट का ही नाम निकला।
क्या बोलते हो? ये प्रोडक्ट का ही नाम निकला रस्टिक लेदर बैग। ये जो एक प्रोडक्ट की कैटेगरी है, लेदर बैग की एक कैटेगरी होती है जिसका लुक रस्टिक होता है, राइट। तो ये लुक जो देख रहे हो रस्टिक लुक है, राइट। तो ये नाम बिल्कुल अच्छा नाम है, राइट। और जिसको लेदर बैग की ई कॉमर्स स्टार्ट करनी है, पर्टिकुलर रस्टिक लेदर बैग की, उसके लिए ये बहुत अच्छा नाम है, राइट। अब मैं मैप में जाता हूँ। दूसरा है कि मैप में क्लिक करो। मैप में क्लिक करने से क्या पता चलेगा आपको, ये लोग आ रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन हम नाम कहाँ के लिए ढूंढते हैं जनरली? हम यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ अपने लोग ढूंढते हैं कि यहाँ पे Buying बिहेवियर अच्छा है और पैसा अच्छा दे देते हैं ये लोग। I mean आपका स्वीट स्पॉट का जो प्राइस है वो अच्छा होता है, दो तीन सौ डॉलर, चार सौ डॉलर, पाँच सौ डॉलर मिल जाते हैं नाम के, राइट। तो ये अभी तो खैर इंडिया का ही आ रहा है, वो यहाँ नहीं पता कि कौन क्या देगा। हम मतलब मैं rustic leather bag New York type करता हूँ, राइट। इसका एक तरीका और है कि ढूंढो कि लेदर बैग सबसे ज्यादा किस शहर में पॉपुलर होते हैं, you know किस कंट्री में पॉपुलर है, ठीक है ना। वहां पे आप मैप में ढूंढ सकते हो, उनकी वेबसाइट निकालना खोल खोल के, हुई से जाके या उनके कॉन्टैक्ट के वहां से जाके फोन मेल एड्रेस निकाल कर आपको उन्हें मेल करना है। इसे कहते हैं आउटबाउंड करना, आउटरीच करना, या उनको लिंक्डइन में ढूंढ के बात करोगे, ठीक है ना। किसी को स्पैम नहीं करना, तंग नहीं करना कि मेल पे मेल भेजे जाओ, फोन पे फोन खटकाया जाओ, नहीं, उसकी पर्सनल लाइफ को ब्रीच नहीं करना, फोन नहीं करना, एसएमएस नहीं करना, सीधा मेल कर दो। और पहली मेल नहीं सुनी तो हफ्ते बात करो, राइट। तो ऐसे आप ढूंढ सकते हो। देखो यहाँ पे रस्टिक लेदर बैग domain की अपने आप वैल्यू इसलिए बढ़ जाती है कि ये एक प्रोडक्ट कैटेगरी का नाम है, राइट, इसलिए ये नाम अच्छा है। अभी कुछ देर आप रुकोगे, कुछ दिन, तो ये नाम यहाँ से कोई ना कोई बुक कर लेगा, ठीक है। अब रस्टिक टाउन डॉट कॉम जो है, रस्टिक टाउन एक ब्रांड है जो रस्टिक लेदर बैग बनाती है। आप rustic leather bag rustic town dot com को ये domain ये कह के सेल कर सकते हो कि आप जो बैग बेचते हो वो कैटेगरी इसमें आती है, इस पे आप कोई ब्लॉग बनाओ, कुछ वो बनाओ, तो सर्च इंजन में आपका ट्रैफिक आएगा, उसके थ्रू आप ट्रैफिक यहाँ पर डाइवर्ट करो। कुछ लोग होते हैं, कुछ कंपनीज हैं जो अपनी एक ई कॉमर्स स्टोर के पीछे दस दस बीस बीस पचास पचास domain लेकर वेबसाइट बना के सारा ट्रैफिक अपने उसमें रीडायरेक्ट करवाती हैं, राइट।
तो दूसरा तरीका ये है कि डॉट डीबी जो मैंने आपको बताया था, बट डॉट डीबी में क्या होगा कि मुश्किल ये है कि किसी के पास इससे भी लंबा नाम हो। हो सकता है यार, मतलब दुनिया में लोग चार चार वर्ड का भी नाम यूज कर, कर, करते हैं, फिलहाल इसमें है नहीं कोई, राइट। तो ये एक अच्छा नाम है क्योंकि ये कैटेगरी है। मैंने सिंपल गूगल किया, मैंने कुछ रॉकेट साइंस नहीं है कुछ, ठीक है। अब good company leather, good company leather तो वैसे एक हो गया कि गुड कंपनी का लेदर, और वैसे भी किसी कंपनी का नाम भी गुड कंपनी हो सकता है, नहीं पता आजकल, you know. तो इसको गूगल करो। कई बार ना किसी ने ऐसा हो सकता है कि अपनी कंपनी का नाम ही रख लिया हो गुड कंपनी, क्या आया था, गुड कंपनी लेदर है ना, हम देखते हैं गुड लेदर ग्रुप, नहीं नहीं ऐसा कुछ आ नहीं रहा।
सर जैसे आजकल चल रहा है डेंटिस्ट नियर मी,
हाँ
ना जैसे एक आजकल चल रहा है फॉरेन में किसने रखा है डेंटिस्ट नियर मी।
हाँ लिखा, हाँ लिखा हुआ है वेबसाइट पे, यहाँ, यहाँ पर।
ಅವನ್ ಜೀವಂತ ಇದ್ರದ್ದಾನೆ.
अब जैसे कोई न, कुछ नहीं पता आपको वर्ड ना, तो आप चल सकता है, राइट। तो ऐसा ही मान लो कि मैं कोई और वर्ड डालता हूँ इसमें लेदर की जगह। देखो सबसे जो मैं यूज करता हूँ वो क्या है, cart space store space hotel space travels, और ट्रैवल्स और होटल्स का तो काम वैसे भी कार्ट स्टोर और uh, क्या कहते हैं, uh, चलो होटल ही डाल, मैंने ये तीन वर्ड डाल दिए, मैंने तीन वर्ड डाल दिए। अब तीन वर्ड फिल्टर हो ये
ಪುಷ್ಪ ನೋಟ್ ಮುಗೀತಂತೆ ಎಲ್ಲ.
लोजा फ्रेश स्टोर, राइट। तो आपको सर्च करना पड़ेगा क्या लोजा फ्रेश स्टोर वाले ये कोई स्टोर है, लोजा फ्रेश स्टोर, ठीक है ना। हो सकता है डोमेन भूल गए हो,
ಹಾ. ಏ, ಹಾ.
हाँ हाँ ठीक है ना। तो ऐसे आप ढूंढ सकते हो। ऐसे ढूँढने के लिए गूगल है टूल, उसके अलावा फेसबुक में भी सर्च कर सकते हो। हो सकता है किसी का फेसबुक पेज हो, वो उसमें वो स्टोर बना के कुछ प्रोडक्ट्स सेल करते हो, then you can approach them with your domain name कि भाई दो सौ डॉलर तीन सौ डॉलर कोई भी प्राइस बताकर, राइट। हो सकता है किसी का सिर्फ इंस्टा पेज हो, उससे वो कोई प्रोडक्ट सेल करते हो, लिंक्डइन पे जो, मतलब ये चार पांच प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपने प्रोस्पेक्ट्स को आउटरीच कर सकते हो। बट एक दो तीन बातें हमेशा याद रखनी है एक प्रोफेशनल डोमेनर को कि कभी भी किसी का ट्रेडमार्क अब्यूज नहीं करना। मान लो किसी ने किसी का ट्रेडमार्क ले रखा है तो जबरदस्ती उसका डोमेन लेकर उसको नहीं ब्लैकमेल करने का कि ये डोमेन दे पाँच सौ डॉलर का, नहीं तो किसी को भेज दूंगा या साइट में उल्ट पुल्ट कुछ डाल दूंगा, ऐसा कुछ नहीं करने का। जो जेनरिक नेम है ना वो लेना है, जैसे ऑर्गेनिक बाबा, मतलब कुछ भी नाम। अगर आपको लगता है कि ये नाम ट्रेडमार्क हो सकता है, मैं एक बार चेक कर लूं। आपको मैंने ट्रेडमार्क की साइट बताई है, क्विक कंपनी यूएस के लिए सर्च करना हो तो U S T P O dot O R G है। जैसे यूएस ट्रेडमार्क सर्च, मतलब वो तो गूगल से कर सकते हो। ये देखो यूएसपीटीओ ये साइट है। कनाडा का सर्च करना है, कनाडा ट्रेडमार्क सर्च करके गूगल कर लो, वहां की साइट आ जाएगी। मतलब किसी का ट्रेडमार्क अब्यूज नहीं करना, राइट। और दूसरी बात, मतलब किसी को स्पैम नहीं करना कि आप उसे मेल भेजे जाओ डेली, नो, हफ्ते में एक मेल, तीन बार, उसके बाद फिफ्टीन डेज में एक मेल, फिर दो दो महीने में एक मेल, बस। नहीं ले रहा कोई बात नहीं, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे एक और चीज है ना, देखो जो मैंने ये होटल वर्ड डाला है ना, ये होटल वर्ड यहाँ पर गलत है, मुझे होटल वर्ड डालना चाहिए यहाँ पर एंड्स विथ, क्योंकि जनरली वेबसाइट जो होती हैं होटल्स की, वो होटल से एंड होती हैं या होटल से, ठीक है ना, ठीक है ना। तो मैं ये डाल के सर्च कर रहा हूं, मैं देख रहा हूं ऑप्शंस क्या हैं। देखो Aviv hotels, right, booking luxury hotels dot com, right. अब मैं अवीव होटल्स गूगल करूंगा, सिंपली गूगल करूंगा। अगर ये कोई होटल है तो मैं ये नाम इसको आउटरीच कर सकता हूँ। Hotel in Tel Aviv place है, Tel Aviv hotels in Tel Aviv. अब दूसरा मैं वो देख सकता हूँ डॉट डी बी, इसमें डाल के कि अवीव होटल्स का कोई बड़ा, ये देखो, राइट। तो ये रहे Eurovision Tel Aviv, Tel Tel Aviv hotels. तो अगर इसने साइट बनाई हुई है ना, इसको अवीव होटल सेल करना बहुत आसान है, राइट, क्योंकि इन्होंने पहले से लंबी साइट बनाई है। देखो Tel Aviv hotels web dot com, right. तो ये सारे आपके प्रोस्पेक्ट्स हैं। ढूंढोगे कैसे, मैंने बताया हुई या इनकी साइट से कॉन्टैक्ट डिटेल निकाल के आप इन्हें सर्च करोगे, ठीक है।
देखो, और मुझे देखो एलर्जी सेफ होटल्स, ये तो ऐसा नाम नहीं लग रहा ना जो सेलेबल है। आप बत, आप बताओ, ठीक है ना। अरिजोना सन होटल्स, ये ठीक है, ये प्लेस का नेम है, हो सकता है ऐसे कोई होटल हो, राइट। द जेट होटल्स हम देख सकते हैं, मैं गूगल करता हूँ the jet hotels, jet luxury resorts, map में देख सकते हो आप। आप होटल की वेबसाइट से जाकर इस टाइप के होटल ढूंढ के उनका आउटरीच कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। तो यही, यही ऑप्शन, ये expired domain है। दिम-, अपने दिमाग से भी सोच सकते हो। आप कहीं घूमने गए, आपने कोई देखा यार द वीर होटल है, आप देख सकते हो वीर होटल्स नाम के, नाम का डोमेन इसके पास है कि नहीं, you know, वो ढूंढना होगा आपको, ठीक है ना। इसके अलावा इसमें गोडैडी में एक ऑप्शन होता है GoDaddy Closeouts. मतलब GoDaddy Closeouts एक ऐसी चीज है जिसमें आप पाँच दस साल बीस साल ओल्ड डोमेन भी फाइव या टेन डॉलर में बाय कर सकते हो, राइट। वो डिपेंड करता है एक लक के ऊपर भी। तो मैं डालता हूँ GoDaddy, GoDaddy close out auction. मतलब ये एक ऐसे ऑप्शन होते हैं, रिवर्स ऑप्शन होते हैं। मतलब मैं इसमें भी आ, आ, सर्च, एडवांस सर्च में जाता हूँ, राइट। मैं इसमें करता हूँ कंटेंट्स, मैं इसमें करता हूँ लेदर, ठीक है ना, और मैं करता हूँ इसमें कॉम, और मैं इसमें करता हूँ क्लोज आउट डोमेन्स, राइट। ये डोमेन Expired domains में भी आते हैं। अगर आप वहां पर जीडी क्लोज आउट एक ऑप्शन है, वहां पे जाओगे तो वहां भी आएंगे, राइट। अब मैं करता हूं कि भाई मुझे क्लोज आउट डोमेन्स चाहिए। क्लोज आउट डोमेन्स क्या होते हैं मैं आपको बताता हूं। डोमेन नेम जब डिलीट होने वाला होता है ना फाइनली, राइट, मतलब एक जब टाइम आता है तो कि, कि गोडैडी या कोई भी रजिस्ट्रार जिसके पास डोमेन नेम है, वो जब डो-, डोमेन नेम छोड़ने वाला होता है तो उससे पांच दिन पहले वो एक ऑक्शन रन करता है। एक तो ऑक्शन उससे पहले चलती रहती है, हम जिसको expired domain name ऑक्शन कहते हैं कि डोमेन नेम एक्सपायर हो गया तो ऑक्शन पे आ गया, गेटिंग my point. एक होता है क्लोज आउट ऑक्शन कि बस ये क्लोज आउट होने वाला है, उससे पहले का ऑक्शन। इससे मैं कहता हूं मुझे डैश नहीं चाहिए, मुझे डिजिट नहीं चाहिए, मुझे डोमेन दिखा तू भाई, तुम्हारे पास कौन से आए हुए हैं, ठीक है ना। अब देखो एक आ गया वेंगा लेदर डॉट कॉम, ठीक है ना। ये domain कितने का मिल रहा है आपको? बाय नाउ फाइव डॉलर का। टाइम कितना बचा है? ग्यारह मिनट फोर्टी नाइन सेकेंड्स में ये domain चला जाएगा। पहले दिन domain का प्राइस होता है फिफ्टी डॉलर। ये देखो, जैसे ये domain आया ना leather craft carving dot com, ये domain अभी कितने का है? पचास डॉलर का है। ये भी सारे expired domain है, लेकिन ये स्पेशल domain है। इनमें स्पेशल क्या है? इनकी एज। वो जो domain देखे वो एक्सपायर होकर डिलीट हो चुके हैं। इस domain, ये domain अभी चालू है, ऑन है। मतलब अगर कोई domain name दो हज़ार दो का है, अगर आप उस domain को खरीदते हो तो वो domain की रजिस्ट्रेशन डेट दो हज़ार दो ही आएगी। मतलब आज दो हज़ार बाईस में अगर आपके पास domain है तो वो इक्कीस साल पुराना, दो हज़ार दो का बीस, दो हज़ार बाईस, बीस साल पुराना domain माना जाएगा वो। That means जब आप किसी क्लाइंट को अप्रोच करोगे, आप उसे कह सकते हो भैया domain दो हज़ार दो का है, you know, उसे थोड़ी पता है कि आपने क्लोज आउट domain से बाय करा है, राइट? ठीक है। अब मैं इसमें सबसे बड़ी क्या बात देखने की होती है, मैं वांगा, वांगा लेदर डॉट कॉम ये ऐसे खोलता हूं, क्लिक करता हूं इस पे। देखो इसकी एज क्या है, नाइन इयर्स, मतलब ये नौ साल पुराना domain है जो आपको तीन सौ सत्तर रुपए में मिल रहा है, राइट। प्लस domain की जो फीस होती है एक साल की, वो तो होगी रिन्यूअल फीस, वो तो लेगा ही है, राइट। तो मतलब है कि तीन सौ सत्तर रुपए में आपको नौ साल पुराना domain मिल रहा है, वांगा लेदर्स। अब इस पर बेट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इसके लिए अगेन गूगल। वांगा लेदर नाम की कोई कंपनी है, अच्छा वांगा लेदर, ये इस टाइप का लेदर होता है, you know. तब जो कंपनी इस टाइप का लेदर बनाती होगी उसको आप अप्रोच कर सकते हो। कहाँ गया GoDaddy closeouts, ये रहा। अब देखो ना कहाँ गया वांगा लेदर, हाँ वांगा लेदर कहाँ चला गया, अच्छा ये रहा। अब वांगा लेदर मुझे इसलिए अच्छा लगा कि मतलब दो ही वर्ड हैं, वांगा समझ में आ रहा है, राइट। तो हाँ वांगा में एक है कि वो डब्ल्यू ए वांगा भी हो सकता है, वो चीज तो है। यूनो लेदर, ऊनो लेदर, ठीक है ना। तो वही है कि ये domain अच्छे हैं कि नहीं है, इसके लिए आपको गूगल करना होगा। अगर वहां पे आपको लगता है कि कुछ कंपनीज हैं जो आपका ये domain बाय कर सकती हैं तो आप इनको बाय करते हो, तो रजिस्टर करते हो, क्योंकि अब ऐसा भी हो सकता है कि ये domain वांगा लेदर वाले का ही हो और वो वेट कर रहा हो, इसका ओनर, कि जब अवेलेबल हो जाएगा तब लूंगा। अगर आपके पास आ गया और आपने 200 डॉलर का प्राइस में डाल दिया तो वो 200 डॉलर में आपको उससे बाय करना पड़ेगा। इस वांगा लेदर domain बाय करके आप कोई गलती नहीं करेंगे, क्योंकि आपको नहीं पता ना domain उसने छोड़ा है क्या किया। और वांगा लेदर कोई ट्रेडमार्क भी है नहीं, कोई इन्वेंटेड मार्क भी नहीं है, जैसे मैंने गैडमो वर्ड बनाया, ये तो एक जेनेरिक वर्ड है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं, बहुत सारे, कुछ भी डालो, कुछ ही बनाओ, बहुत आएगा। होटल्स में डालता हूँ या कुछ भी, मैं लॉयर्स डालता हूँ, राइट, लॉयर, ठीक है ना। इंडिया में तो नहीं, बट यूएस में आप लॉयर्स को भी domain सेल कर सकते हो। लॉयर बहुत टाइप के होते हैं वहां पर, जैसे लॉयर रेस डिस्क्रिमिनेशन लॉयर, मतलब किसी रेस की डिस्क्रिमिनेशन हो गई उन कंट्रीज में, कनाडा है उसमें, उसके लिए भी स्पेसिफिक लॉयर होते हैं, राइट। और वहां पे लॉयर अपनी वेबसाइट्स बनाते हैं, मेन वेबसाइट्स, और डिफरेंट डिफरेंट जो भी उनकी सर्विसेज हैं, लॉ की जो टाइप्स हैं, उनकी अलग अलग वेबसाइट्स बना के अपनी वेबसाइट्स को प्रमोट करते हैं, राइट। तो ये नॉर्मल प्रैक्टिस है। इंडिया में बहुत लोग हैं जो लॉ निश पे काम करते हैं और होटल्स पे काम करते हैं एंड सीबीडी पे काम करते हैं और मारिजुआना पे काम करते हैं, गांजा, तो इस टाइप के आ, उस पे वो काम करते हैं, राइट। तो domain कैसे ढूंढना है, ऑब्वियसली वहां पर गूगल में। अगर domain में कोई वो आ रहा है ना, क्या कहते हैं, प्लेस का नेम, जियो लोकेशन, मतलब वो मैप में आपको जरूर उसके बाहर मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब आप पूछो क्या क्वेश्चन पूछना चाहते हो। और हाँ, वो ई बुक लेनी मत भूलना आप, वो एच ओ डी एम के ग्रुप से आपको मिल जाएगी। अब बताइए आप क्या पूछना चाहते हैं।
सर जैसे अभी फेसबुक ने अपना नाम चेंज करके मेटा रख लिया, तो मेटा एक ट्रेडमार्क है, तो इसके ऊपर अगर कोई दूसरा domain लेना चाहे तो क्या ले सकता है?
हाँ अभी तो ले सकते हैं, क्योंकि मेटा एक जनरल वर्ड आ गया ना। अभी मेटा नाम से लाखों नाम बुक हुए हैं, जैसी न्यूज आई मेटा नाम रख रहा है। और सी, फेसबुक ने अपना नाम मेटा क्यों रखा? एक।
फिनोमिना आया मेटावर्स, राइट, कि एक यूनिवर्स है, यूनिवर्स तो ये है जो हम देख रहे हैं, एक है मेटावर्स, एक वर्चुअल यूनिवर्स, मतलब एक दुनिया हमारी एक ये है और एक वर्चुअल है। तो पहले मेटावर्स की टेक्नोलॉजी या ये चीजें आने लगी, लोग इसके बारे में बात करने लगे। फिर फेसबुक ने प्लान किया कि हम भी मेटावर्स में काम करते हैं, राइट। अब इसलिए फेसबुक ने अपना नाम चेंज करके मेटा रख लिया। धीरे धीरे वो नाम चेंज करता जा रहा है बहुत सारी चीजों की। अभी आता है कि मेटा बिजनेस, पहले वो फेसबुक बिजनेस आता था एड्स के लिए, राइट। तो फेसबुक में नाम चेंज किया है, मेटा नाम बिल्कुल अभी लोग डोमेन बुक कर रहे हैं, और मेटा एक जेनरिक वर्ड है, कर सकते हो, सिंगल वर्ड है। लेकिन आने वाले टाइम में फेसबुक मेटा को जितना स्ट्रॉन्ग कर लेगा, मेटा वर्ड जितना पॉपुलर हो जाएगा, जब मेटा वर्ड का ही दूसरा मतलब फेसबुक ही होगा, आई I mean mean, जो भी उसकी टेक्नोलॉजी होगी, तब क्या हो सकता है कि उस टाइप की चीजें करने के लिए कोई फिर मेटा नाम ना ले पाए, राइट। बट मेटा से तो कुछ भी हो सकता है, मेटा तो एक बहुत जनरल वर्ड है, जेनरिक वर्ड है। तो मेटा नाम से तो बहुत सारी कंपनी पहले से ही है, क्या करेगा फेसबुक, क्या करेगा सब सब
हाँ हाँ। हाँ, तो ये ये आगे जाके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होगा ये आगे जाके?
किससे?
मतलब जैसे अभी मेटामास्क है एक जो ऑलरेडी क्रिप्टो के अंदर है और इन एनएफटी वगैरह में, और दूसरा मेटा आ गया मेटावर्स को लेके, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आएगा आगे जाके?
हाँ, मेटामास्क, मेटामास्क देखो, मेटामास्क एक वॉलेट है, बहुत ही सिक्योर, बहुत अच्छा वॉलेट है। अब वो मेटामास्क है, दूसरा वो क्रिप्टो डोमेन में है। फेसबुक ने ये कह के ट्रेडमार्क अप्लाई किया होगा या अप्लाई कर रहा होगा कि हम सोशल मीडिया कंपनी है, गेटिंग my point, कि हम सोशल मीडिया कंपनी है।
हाँ हाँ।
लेकिन धीरे धीरे आपको पता है जो बिग कंपनीज है वो क्या करती हैं, धीरे धीरे उसको स्ट्रांग बनाती जाती है, स्ट्रांग बनाती जाती है, फिर सब खरीद लेती हैं। मेटामास्क हो कुछ हो, वो सब खरीदता जाएगा। मेटामास्क डॉट कॉम खरीद लेगा या पीछे से क्या हो चुका किसी को कुछ नहीं पता। मैं टाटा का एग्जाम्पल देता हूँ। टाटा एक ब्रांड है इंडिया में, टाटा नमक, टाटा चाय, टाटा के नाम से इंडिया में तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, वर्ल्ड में नहीं कर सकते। लेकिन टाटा का मतलब क्या है? टाटा मतलब जिसने ओके टाटा, टाटा बाय, ये नाम भी जो ले लेते हैं ना, टाटा उसके ऊपर भी केस कर देता है, वो नाम ले लेता है। गेटिंग my point? तो टाटा का एक केस हारा भी है, लेकिन टाटा के केस हारने की जो परसेंटेज है वो बहुत कम है। टाटा का एक केस हारा भी है बट बहुत कम आ रहा है, क्योंकि सी लॉयर लेने होते हैं, पैसा इनके पास है, लगा देते हैं ये लोग। तो टाटा ने टाटा वर्ल्ड पे तो वर्ल्ड वाइड मोनोपोली की हुई है, वर्ल्ड वाइड।
अब एप्पल है, एप्पल वर्ड से आप मोबाइल में, एसेसरीज में कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आप एप्पल, रियल एप्पल बेचना चाहो ना, सेब, तो एप्पल आगे पीछे फ्रेश एप्पल डॉट कॉम में बेचो, आप सेब बेचो ऑनलाइन, एप्पल मना नहीं करेगा आपको। एनी मोर क्वेश्चंस? और के सवाल, या मैंने अच्छे से समझा दिया या आपको समझ नहीं आया? हो सकता है देखो कुछ चीजें ना आपको हो सकता है अभी समझ में ना आई हो पूरी, लेकिन आप यूट्यूब पे वीडियो ढूंढो, अभी एचओडीएम की तरफ से आपको वो पीपीटी दी जाएगी, वो पीपीटी लो, सवाल पूछो ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, वहां भी मैं हूँ, सवाल पूछो। मैं नहीं मानता, मैं ये मानता हूँ कि पहले दिन में हो सकता है सब समझ ना आए, लेकिन धीरे धीरे जब आप वीडियो देखोगे, जब आप कुछ बुक्स रीड करोगे, ऑनलाइन रिसोर्स देखोगे, तब आपको याद आएगा हाँ ये बात ये कॉन्टेक्स्ट वाली थी। ठीक है ना? तो और कुछ पूछना चाहते हैं आप?
गाइस पूछ लो किसी को कुछ पूछना तो।
सर एक ये आपने इनिशियली एक चीज बोली थी कि जैसे कोई भी नाम होता है वेबसाइट का, जैसे हम उस टाइम पे पेपी पोनी की बात कर रहे थे, तो आपने बोला था कि द पेपी पोनी से Peppy Pony is obviously better.
हम्म,
इसके पीछे कोई एक पर्टिकुलर रीजन है?
हम्म, बिल्कुल है। अब साइकोलॉजिकल रीजन भी है और बट ऑब्वियस वाला भी है कि वो नाम छोटा है, राइट? नाम छोटा है।
हम्म।
आपको मैं एक बात बताता हूँ, चाइना कंट्री है, पता है आपको, राइट?
जी।
आपको पता होगा चाइना में जो बहुत सारे लोग हैं उनके चाइनीज नाम होते हैं, मतलब यांग पुंग शिंग कुछ भी हो सकता है, राइट?
हम्म। हम्म, हम्म,
बट आपको ये बात और जानी है, चाइना का प्रॉब्लम सबसे बड़ी क्या आन, आनी स्टार्ट हुई थी दस बारह साल पहले, कि वो लोगों को अपना नाम बोल नहीं पाते थे। अब और नहीं बोल तो पाते थे लेकिन वो समझ नहीं पाता था और वो उसका नाम ले ही नहीं पाता था।
राइट। हम्म।
तो आज हर चाइनीज का इंग्लिश नेम है, चाइना में हर शहर का इंग्लिश नेम है।
हम्म।
गेटिंग माय पॉइंट?
राइट।
तो उन्होंने क्यों बनाया ऐसा? बिकॉज लोगों को समझ में आए कि क्या कोई नाम है या ब्रांड नेम है, वो लोगों को समझ में आना चाहिए।
हम्म।
हमारा नाम तो चलो चल जाएगा ना, नहीं समझ में आएगा तो, क्योंकि हम, हम पैसा नहीं बना रहे ना, बट हमारा ब्रांड पैसा बनाता है, that is serious business, right?
जी। right.
अब जैसे अजय देवगन ने देवगन से शायद ए, ए या यू जो भी हटा, D E V G double N है, अब उसका कुछ जाता है नहीं जाएगा,
ए हटा, ए हटा दिया था। हम्म। <laughs>
गेटिंग माय पॉइंट?
राइट।
तो अब ऐसा है कि चाइनीज ने अपने नाम हिंदी रखे, ओ, इंग्लिश नेम रखे हुए। आज चाइना में आप वेंडर से बात करो या वो कहीं भी जाएंगे अपना नाम माइक बताएंगे, जॉन बताएंगे, स्मिथ बताएंगे, राइट?
हम्म, हम्म।
तो ये चीज है क्योंकि नाम नहीं समझ आते हैं।
हम्म। ओके।
तो सॉल्यूशन अब द क्यों, द क्यों है, देखो द फेसबुक डॉट कॉम। अब देखो मैं बताता हूँ, the Facebook dot com, my Facebook dot com, our Facebook dot com, we Facebook dot com. और अब ये जो द आई अ एन ये है ना, ये वर्ड लोग भूल जाते हैं।
राइट।
ये क्या है, ये कॉमन ग्रामर के वर्ड है, आर्टिकल्स हैं, जैसे ए एन द, द दिल मैलून, तो लोग ये भूल जाते हैं।
हम्म, हम्म।
लोगों को क्या याद रहता है, वो नाम।
राइट।
फेसबुक, द फेसबुक में से आप द भूल जाओगे, माई फेसबुक डॉट कॉम होगा माई भूल जाओगे, भूल जाते हो ना।
हम्म। हम्म, हम्म।
सपोज करो आपने जबरदस्ती याद ही कर लिया तो याद हो जाएगा, लेकिन एक जनरल फिनोमेना है वो आप भूल जाते हो, इसलिए द लगाना सही नहीं है।
जी।
तीन वर्ड का नाम मेक माई ट्रिप, वो अच्छा नाम है।
हम्म।
क्यों भैया?
राइट।
वो make my trip, it is making sense, it is rhyming, make my trip, make my trip.
hmm.
आप मेक माई ट्रिप मुंह से बोलो, आपको ऐसा लगेगा आप गाना गा रहे हो।
जी। हम्म।
अब, मतलब एक राइमिंग भी होती है गाने में, राइट?
हम्म, हम्म,
मेक माई ट्रिप। अब क्लियर ट्रिप में मैं ये बोलने जाऊंगा क्लियर ट्रिप नहीं बोल पाऊंगा, आप गाओ खुद से करो, make my trip, clear trip के साथ करो, होगा ही नहीं।
हम्म।
द क्लियर ट्रिप होगा ही नहीं, मतलब ही नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो सबसे ज-, अच्छा नाम ट्रैवल में मेक माई ट्रिप है। बुकिंग डॉट कॉम तो अच्छा ही है, वो तो यार एक शब्द है, ही वर्ड मेक माई ट्रिप, मतलब टीवी में ऐड आई ऐसा नहीं है, आप गा के देखो मेक माई ट्रिप, राइम गाना याद होता है ना हमको, और क्लियर ट्रिप, क्लियर ट्रिप वो मैं बोल ही नहीं पाऊंगा क्योंकि ये टंग ट्विस्ट हो जा रही है।
राइट। हम्म, हम्म, हम्म। राइट।
तो ब्रांड है गूगल, गूगल कितना सिंपल नाम है, गूगल, याहू,
राइट।
हाँ, इसीलिए ना name should be short, short एक वर्ड है तो फिर तो मजा ही आ गए ना।
हाँ। <laughs> राइट, थैंक
इसलिए तो बिग ब्रांड के नाम सिंगल वर्ड के होते हैं, क्योंकि वो कोई भी सिंगल वर्ड खरीद सकते हैं ना।
जी।
अब जियो ने जियो नाम रखा, जे आई ओ, जियो डॉट इन भी उसने बाय करा, जियो डॉट कॉम भी उसने बाय कर लिया, पैसा था उसने बाय कर लिया।
हम्म, हम्म।
हम आप जियो नाम नहीं रख सकते,
नहीं रख सकते।
तो उन्होंने बाय कर लिया। फेसबुक है, एफ बी डॉट कॉम बाय कर लिया। एलॉन मस्क उसने एक्स डॉट कॉम बाय कर लिया, सिंगल एक्स डॉट कॉम।
हम्म।
और पूछो।
Hello sir, hello.
Hello, yes I am listening.
हाँ सर, किसी भी domain का वैल्यू एस्टिमेट कैसे करें? अभी समझो मेरे पास एक्स वाई जेड domain है, मैं उसे दो सौ डॉलर में बेच रहा हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता आगे का ब्रोकर है या एक बिजनेसमैन है, तो वो मेरे से दो सौ डॉलर में लेके दो हज़ार में आगे बेच दे, तो मैं दो हज़ार उसका एस्टिमेट कैसे करूँ?
तो आपको क्या प्रॉब्लम है? अगर आपने दस डॉलर में domain लिया है, वो दो सौ में ले ले, बीस गुना प्रॉफिट हो गया, जितने में भी बेचे।
लेकिन दो हज़ार आए तो मैं मना नहीं करूँगा ना सर, मुझे एग्जैक्ट वैल्यू कैसे पता चले उसकी?
देखो मैं एक बात बताता हूँ कि आपके पास एक आईफोन है, नया आईफोन मार्केट में आ गया, आपका आईफोन भी अच्छा खासा है। अब आपका दोस्त आपसे कहता है यार आईफोन अपना बेच दे, अब तो तू नया आईफोन ले गई, तू तो हमेशा आईफोन लेता है। अब आप पूछेगा आपसे प्राइस, तो आप उसे क्या प्राइस बताओगे?
थोड़ा कम बताऊँगा।
क्यों,
वो सेकंड हैंड हो गया ना,
कितना कम बताओगे my dear? एक लाख का आईफोन है, कितना बताओगे आप बताओ?
डिपेंडिंग कितने दिन हो है लेके ये सब
क्या बात करते हो। <laughs> दिन के बेस पे कैलकुलेशन नहीं होती। मैं बता कंडीशन पे भी नहीं, छोड़ो कंडीशन वंडीशन सब छोड़ो, second hand hand is second hand.
कंडीशन पे भी। ओके
अब मैं, मैं आपको बताता हूँ, आप प्राइस नहीं बताओगे,
ओके,
क्यों पूछो? क्योंकि आप कहोगे यार कहीं मैं कम ना बता दूँ तो पंगा,
हाँ, राइट राइट राइट,
या ज्यादा बता दूं तो ना ले। इवन आप दुकान पे भी जाओगे ना आईफोन बेचने, दुकानदार कहोगे भाई साहब क्या लोगे बताओ, आप कहोगे नहीं आप बताओ भैया, आप बताओगे नहीं, क्यों नहीं बताओगे? क्योंकि यार मैं कम ना बता दूं, आपको ये लगेगा मैंने एक लाख का फोन है ना, आपको ये लगेगा यार मैंने निन्यानवे हजार भी बताया है, कम ना बता दूं वो पचास पैसे एक्स्ट्रा मेरे को आ जाते हैं। एक मेंटेलिटी होती है, नहीं बताता कोई भाई, वो, वो कहता है नहीं, फिर वो मार्केट से पूछा जाता है, चाहे आप कार बेच रहे हो चाहे कुछ बेच रहे हो, राइट। तो इस केस में भी क्या होता है, देखो किसी होलसेलर आपका domain रीसेलर दो सौ डॉलर में लेके एंड यूजर को दो हजार डॉलर का बेच रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब समस्या कहाँ पर है कि कोई रीसेलर दो सौ डॉलर का domain खरीद रहा है आपसे और उसकी रीसेलिंग ही वैल्यू दो हजार डॉलर की है, राइट। यहाँ पे आप सोच सकते हो कि यहाँ पे मैं गुड बिजनेस डिसीजन कैसे लूं, मतलब मैं प्राइस वैल्यूएट कैसे करूं, ठीक है। एम आई क्लियर?
या या या
ये मैं, ये मैं बताता हूँ। ये सवाल आपने पूछ के बहुत ही अच्छा किया आज, नहीं तो मैं इसको आज मिस करने वाला था। <clears throat> अब मैं यहीं पे आपको एक चीज दिखाता हूँ। देखो जैसे जैसे आप एक तो ये डोमेनिंग की जो पीपीटी है, जैसे जैसे वीडियो ये सब कुछ लर्न कर लोगे ना भाई, आपके दिमाग में सेट हो जाएगा कि इसका प्राइस अप्रॉक्स इतना होना चाहिए। जैसे मैं ये टूल दिखाता हूँ, राइट, देखो इसमें इस डोमेन की एस्टिमेटेड वैल्यू क्या लगाई है, seven thousand four hundred zero seven rupees GoDaddy ने। इसकी क्या लगाई है, एटी थ्री थाउजेंड, राइट। मैं एक आपको एक टूल दिखाता हूँ गोडैडी का, गोडैडी डोमेन अप्रेजल, जो इसको कहते हैं डोमेन अप्रेजल, डोमेन के प्राइस पता करना कि वैल्यू डोमेन की क्या है। एंटर अ डोमेन नेम, मैं डालता हूं लेदर शूज डॉट कॉम, ठीक है ना। ये मुझे बताया गया इस डोमेन की वैल्यू क्या होगी, बारह हजार सात सौ इकतालीस रुपए, राइट, ठीक है ना। बट कोई भी दुनिया का टूल ना डोमेन की वैल्यू नहीं बता सकता, मतलब एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता सकता क्या होगी।
ओके।
बात समझ रहे हो? इसने बारह हजार डॉलर बताई ना, अगर मैं इसमें गूगल डॉट कॉम डाल दूं, अच्छा इसने नहीं, नहीं दिखाया क्योंकि पहले लोग ये गूगल याहू डॉट कॉम डाल के गोडैडी का मजाक उड़ाते थे थोड़ा, राइट। तो I mean to से जय डॉट कॉम ही डालता हूँ, चलो मैं। अब जय डॉट कॉम की वैल्यू इसने बताई more than twenty five thousand dollar, fair enough. ये करोड़ों रुपए का डोमेन है क्योंकि ये थ्री लेटर है, three letter pronounceable dictionary word हो तो वो डोमेन काफी महंगा होता है, राइट। अब मैं बता रहा हूं कि कैसे और फाइंड आउट करें। मैं इसमें दोबारा से लेदर शूज में जाता हूं दोबारा से, कि कैसे आप देखोगे कि आपका डोमेन कितने का होना चाहिए। देखो एस्टिमेटेड वैल्यू इसने बारह हजार डॉलर बताई, इससे मत जाओ। अब आप देखो कि यार कंपेरेबल डोमेन सोल्ड राइट में आ रहे हैं, ये डोमेन पास्ट में बिके हैं। लेदर बूट्स डॉट कॉम कितने का बिका, तेरह हजार पांच सौ डॉलर का। लेदर हैंड बैग्स डॉट कॉम कितने का बिका है, पंद्रह हजार डॉलर का। अभी हमने कौन सा डोमेन देखा था, rustic leather bags dot com या बैग जो भी है, वो डोमेन भी कल को दस हजार डॉलर का बिक सकता है, इसमें हैरानी नहीं होगी, राइट। बट, बट ये स्पेकुलेशन है। देखो गारंटी होती तो मैं आपको क्लास में बोलते ही नहीं कि ये डोमेन अच्छा है, मैं चुपचाप उसे याद रखता हूं और अपने आप बुक कर लेता। गेटिंग अ पॉइंट? अरे भाई कितने डोमेन बुक कर लूंगा मैं, लाखों डोमेन है, राइट। अब देखो इसने कहा सी मोर, सी मोर में आप जाओ, देखो ये लेदर पर्सेस डॉट कॉम ये इतने के सेल हुए हैं।
राइट। अब देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, valuable keywords, leather and shoes are high value keyword. ये हाई वैल्यू कीवर्ड है क्योंकि लेदर अपने आप में स्ट्रॉन्ग कीवर्ड है, बिजनेस कमर्शियल कीवर्ड है, शूज भी अपने आप में कमर्शियल कीवर्ड है, बिजनेस कीवर्ड है। अगर यही, अगर ये हो आ, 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 पंचांग, आ, आ, काली पंचांग हो सपोज, अब काली हिंदी वर्ड, पंचांग हिंदी वर्ड वैल्यू वैसे कम हो गई। या इसमें इंग्लिश में ही मैं आपको लो वैल्यू वर्ड बताता हूँ, ऑयल बता देता हूं मैं, ऑयल, एसेंशियल ऑयल, मतलब उसका जितना भी हो, एक एसेंशियल ऑयल की शीशी चार सौ, पांच सौ, हजार रुपए की होगी, राइट। लेदर एक बहुत बड़ी कैटेगरी है, शूज एक बहुत बड़ी कैटेगरी है, राइट। तो अब इसमें एक और चीज मैं बताऊं, अगर ये स्पोर्ट्स कार होती, स्पोर्ट्स कार आ रहा होता तो स्पोर्ट्स कार ही खुद करोड़ों की होती है। तो इस, इसकी इंडस्ट्री जितनी बड़ी हो गई ना, डोमेन वैल्यू भी इतनी बड़ी हो गई। बट इसका मतलब नहीं है कि आप रॉकेट वाले डोमेन बुक करने लगोगे कि रॉकेट बहुत महंगे होते हैं वो बुक कर लो, लेकिन वो खरीदेगा कौन? नासा डोमेन थोड़ी खरीदता है, रॉकेट बनाने वाली डोमेन नहीं खरीदती। सबसे बड़ी बात समझो, डोमेन कौन खरीदता है? ई कॉमर्स कंपनी जो प्रोडक्ट बेचते हैं, एजेंसी हो सकती है, राइट। अब इसने ही वैल्यू बताई, हम मैं एक पकड़ के चल रहा हूं कि कैसे वैल्यू पता लगानी है, राइट। अब मैं क्या करूंगा, एक वेबसाइट और है name bio dot com, name bio dot com. ये क्या होता है कि दुनिया में जितनी भी डोमेन की सेल्स होती हैं, गोडैडी पे हो कहीं भी हो, ये उसका डेटा रखता है actually. Please containing a truck, अब यार ये ना बड़ी खतरनाक चीज होती है। हाँ, अब एक नेम बायो डॉट कॉम है जिसमें दुनिया में जितने भी डोमेन बाय सेल होते हैं ना वो आते हैं। देखो T hyphen joy dot net कितने का सेल हुआ, nine hundred ninety one hundred U S D का, कब? दो हजार बाईस में, ठीक है ना। Joule dot X Y Z कितने का सेल हुआ, वन टू नाइन जीरो। जैसे मैं एक डोमेन डालता हूँ लेजर, ये कितने का लेजर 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 कितने का सेल हुआ?
नहीं आ रहा क्या? अच्छा लेजर डॉट कॉम ही डालता हूँ। अगर मुझे exact, oh sorry, ledger dot com, ledger dot com I O डालता हूँ। लेजर डॉट आई ओ ये मैंने सेल किया था एक लाख बीस हजार डॉलर का, राइट, जो कम से कम 94 लैक्स का होता है। और इनकम टैक्स वाले भी यहाँ पर होंगे तो इसका सारा टैक्स पेड है, अकाउंट में पैसा लिया है। एनीवे, अब मैं यहाँ पर लेदर शूज डालूंगा ये कीवर्ड, और मैं देखूंगा क्या इससे मिलता जुलता कोई domain सेल हुआ है प्लेटफॉर्म पे। देखो एक domain सेल हुआ है men's leather shoes dot com dot O U. अब ये एडवर्टीजमेंट आ गई है ना, इसको चौंतीस सेकंड सहना पड़ेगा। ये करीब एक सौ आठ डॉलर था शायद, हाँ ये एक सौ आठ डॉलर था, राइट। अब आप लेदर शूज को इससे कंपेयर कर ही नहीं सकते, ये तो कितना लंबा नाम है, मेन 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 भी नहीं, men's leather shoes dot com dot A U. अभी तो आपने देखा यार ये तो एक सौ आठ डॉलर वाले ही नाम है, गेटिंग अ पॉइंट। अब आप यहाँ पे क्या टाइप करोगे, ये हटे तो मैं बताऊं। अब देखो क्लोज, अब यहाँ पे टाइप करोगे आप लेदर बैग। क्यों मैं लेदर बेल्ट क्यों नहीं टाइप करा रहा, क्योंकि बेल्ट का प्राइसिंग थोड़ा कम होता है, शू के इक्विवेलेंट जो कमोडिटी है वो टाइप कर सकते, लाइक लेदर बैग। तो मुझे यहां से पता चल सकता है कि लेदर बैग का कोई नेम पास में सेल हुआ है। तो देखो Italian leather bags dot com sale हुआ था वन जीरो नाइन में दो हज़ार सोलह में। और खास बात और, जब भी आप नेम बायो में पास्ट की सेल देखो, आपको वो डेट देखना जरूरी है कब बिका था, क्योंकि जो domain दस, जो domain सौ डॉलर के इस टाइम में बिकते थे, आज वो हजार डॉलर में बिकते हैं। छह साल पुरानी बात है ये, राइट। तो अब मैं सिर्फ इसमें लेदर डाल दूं, आप देखो यार इस कैटेगरी के domain कितने के बिकते हैं, वो भी डॉट कॉम, ठीक है ना। आपने किया सर्च, ये आपको पांच सेल दिखाता है और अंदाजा देता है कि आपका domain कितने का होगा। देखो मार्केट में ट्रेंड देखकर अंदाजा लगाया जाता है, राइट। अब यहाँ पर आ रहा है वन नाइनटी नाइन डॉलर, मैं इसको बढ़ाता हूं, मैं कहता हूँ भाई मुझे वही प्राइस रेंज दिखा जो पांच हजार से लेकर बीस हजार डॉलर के बीच में है, क्योंकि गोडैडी के टूल ने मुझे बारह दिखाया ना, राइट। और धीरे धीरे आपका एक्सपीरियंस भी कहेगा यार वो कम से कम दस हजार डॉलर का नाम है। मेरी बात समझ रहे हो आप? देखो वीगन लेदर डॉट कॉम बिका सेवेंटी फाइव हंड्रेड का, ये आज बिकता पंद्रह हजार डॉलर का। लेदर आउटफिट डॉट कॉम बिका पांच हजार डॉलर का, आज बिकता दस पंद्रह हजार डॉलर का, ये बिका था सात साल पहले, राइट। तो अब आपको इसमें क्या करना चाहिए कि आप सॉर्टिंग कर सकते हो, यार मुझे तो वो नाम बताओ जो पांच तीन साल में बिके हैं। बात समझ रहे हो? क्योंकि पिछले दो तीन साल की हिस्ट्री तो वो बना है कि भाई दो तीन साल में नाम ही नहीं बिका कोई, राइट। तो मैंने अंदाजा लगाया कि हाँ भैया वो domain name दस बारह हजार डॉलर का होना चाहिए एंड यूजर के लिए। हमेशा ये बात ध्यान रखो, एंड यूजर की प्राइसिंग होती है, इससे रीसेलर की प्राइसिंग नहीं होती, राइट, ठीक है ना। अगर देखो मैं एक सीधी सी बात बताता हूँ, अगर आपने कोई domain पांच सौ डॉलर का खरीदा है, राइट, दस domain खरीद लिए पांच हजार डॉलर लगाकर, आपको टाइम नहीं मिल पा रहा एंड यूजर को बेचने का, तो आप क्या करते हो यार, अगर रीसेलर कोई हजार डॉलर दे रहा है आप ले लेते हो, कहते हो अरे मेरी डबल कमाई हो गई, ठीक है दे दिया, पांच सौ डॉलर आ गए, कम है, बिल्कुल कम नहीं है, राइट। अगर आपको लगता है कि you can keep that domain for ten years, renew कराते रहो। ये तो इन्वेस्टर की मेंटालिटी कर रहे हो आप, इन्वेस्टमेंट प्लस ट्रेडिंग दोनों करना चाहते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और देखो domain लिस्ट करना है, सिंपल सी बात है, आफ्टरनिक डॉट कॉम खोल लेना, आफ्टरनिक डॉट कॉम में मैं बता रहा हूँ, सीधो डॉट कॉम में आप अपने आप कर सकते हो। इसमें अकाउंट क्रिएट करना, अकाउंट क्रिएट करना आसान है, आपको सबको पता है कि किसी भी जगह अकाउंट कैसे क्रिएट किया जा सकता है। मेरा अकाउंट पहले से फीड है, वो मैं ले लेता हूँ, राइट। इसमें जैसे अगर आपको domain डालने हैं तो आप पोर्टफोलियो में जाएंगे, और सॉरी हाँ पोर्टफोलियो में जाएंगे और यहाँ पर करेंगे, ये जैसे मैंने पहले से domain कुछ डाल रखे हैं तो आप यहाँ पे करेंगे ऐड न्यू domain. अच्छा इसका एक न्यू ऐड डोमेन्स लेफ्ट में आ रहा है ना, ऐड domain, domain डालना बहुत सिंपल है। देखो Jay dot com, A B C dot com, कुछ भी मैं डालता क्या, ये ये कह रहा है ऑलरेडी लिस्टेड, मना कर रहा है ना, जिस जो पहले का ओनर है वो डाल चुका होगा। आबरा का डाबरा डॉट कॉम, ठीक है ना। ऐसे domain डाला, कंटिन्यू किया आपने, ठीक है। कंटिन्यू करके सिंपली प्राइस डालने का, यहाँ बाय now price, आपने कहा बाय now price पाँच सौ डॉलर है, आपने बाहर देखा था कि बाय now price आ रहा था वहां पर और एक आ रहा था मिनिमम ऑफर, यहाँ ए डालो मिनिमम प्राइस पचास डॉलर की, कम से कम पचास डॉलर की ऑफर तो दे, या सौ। और यहाँ पे फ्लोर प्राइस मतलब वो प्राइस जिससे नीचे आप जाओगे ही नहीं, कुछ भी हो जाए। ये प्राइस डालने का ये मतलब होता है कि जब गोडैडी और आफ्टरनिक के पास रिक्वेस्ट आती है और अगर कोई domain उनके ब्रोकर को कांटेक्ट करके बोलता है कि भैया ये मेरे को domain लेना है लेकिन मैं पाँच सौ डॉलर नहीं दूंगा, मैं सौ डॉलर दूंगा, तब वो ब्रोकर उसे पहले ही रिजेक्ट कर देगा। वो कहेगा चलो मैं डेढ़ सौ दूंगा, वो कह देगा नहीं मिल सकता, क्योंकि आपने फ्लोर प्राइस, आपने सीधा नीचे का प्राइस सेट कर रखा है two fifty dollar. Buy now price अगर पाँच सौ डॉलर का है, अगर आफ्टरनिक के पास तीन सौ डॉलर की भी ऑफर आती है, दो सौ पचपन डॉलर की भी ऑफर आती है, तो ये बेच देगा।
सरदर्दी कम हुई ना आपकी, कोई और नेगोशिएट कर रहा है, कोई और बात कर रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे सबमिट डोमेन्स हो गया काम, ठीक है। और जब भी आप ये करोगे सारे स्टेप सामने आएँगे। ये बहुत इजी है, ये तो एक टेक्निकल पार्ट हो गया ना, जैसे आप फेसबुक में अकाउंट बनाते हो, जीमेल अकाउंट क्रिएट करते हो, ये वो चीज है। हाँ आगे पूछो और क्वेश्चन।
सर ये फ्लोर प्राइस और मिनिमम प्राइस में कंफ्यूजन हो गया। Floor price that below this price you will not go.
हाँ मिनिमम प्राइस क्या होती है, मैं कंफ्यूजन दूर करता हूँ आपकी। ये देखो, जब कोई आफ्टरनिक पर domain सर्च करने जाता है, अभी आपको ध्यान होगा मैंने एक domain ढूंढा था वहां पर, लेदर शूज, देखो क्या होता है, देखो ये देखो थ्री नाइन, इसको, इसको लेते हैं seven leather shoes dot X Y seven ninety nine dollar है बाय now price, जिस प्राइस पे मैं ले लूंगा, ठीक है ना। और मेक एन ऑफर में वो क्या कह रहा है कि बीस डॉलर मिनिमम का तो तुमको ऑफर करना ही पड़ेगा, मिनिमम प्राइस वो है, ठीक है।
Okay
मान लो इसका प्राइस फ्लोर प्राइस टू फिफ्टी है, अगर मैं टू सिक्सटी का ऑफर डाल दूं तो ये domain बिक जाएगा।
okay, got it.
बात समझ में आई आपको?
Yes sir, yes.
तो go Afternicks brokers sell this domain for that much amount, या कोई डायरेक्ट इस नंबर पे कॉल करता है, यहाँ पे फोन नंबर आ रहा है, can you see this phone number? If somebody from US और any other country calls at this number, और कोई ब्रोकर वहां से आफ्टरनिक का कोई क्लाइंट एम्प्लॉय फोन उठाता है और वो उसको बोलता है कि मुझे ये domain खरीदना है, तो वो कहेगा ऑफर करो, इसका ये प्राइस है, वो कहेगा नहीं मैं सौ डॉलर दूंगा, तो वो नहीं देगा। The moment he said two fifty five dollar या two fifty dollar, he will sell that domain without asking you,
Okay okay, I got it.
because you have set that two fifty dollar as floor price, मतलब बिल्कुल जमीनी प्राइस है, इससे कम मैं जाऊंगा ही नहीं, इससे कम जाना है तो मेरे को मेल करने का है, पूछने का है, राइट। तो अब उसके बाद कॉल आया हुआ है फोन पे, वो आपको कॉल करके नहीं पूछ सकता, आपको मेल नहीं कर सकता, हो सकता है आप दो दिन बाद जवाब दो, गेटिंग आई पॉइंट? तो That difference basically.
Yes.
अब एक सवाल और मैं ले सकता हूँ बस।
सर ये जो प्लेटफॉर्म पे जो सेलिंग हो रही है तो इसमें उनका भी कुछ कमीशन होता है क्या?
यस, उनका कमीशन होता है ten percent, twenty percent, thirty percent, depends upon the domain price you sell.
ओके सर और सर कुछ डोमेन ऐसे भी होते होंगे जो सेल ही नहीं हो पाते लाइक हमने उनको रिन्यू कराया ईयर बाय ईयर बट वो सेल नहीं हुए।
ऑब्वियसली होते हैं। मतलब मेरे पास भी ऐसे डोमेन है जो दस साल से सेल नहीं हुए, but I love those, I keep renewing that, ये सोच के कि कभी साइट बनाऊंगा उस पर। मेरे पास ऐसे भी डोमेन है जो मेरे, मेरे पास इक्कीस साल से हैं,
बट सर वो प्रॉफिट तो नहीं है, फिर उसको कीप करने का क्या फायदा होगा?
लेकिन अभी मैंने जो मतलब जो मैं डोमेन बेचता हूँ, सपोज आप हंड्रेड डोमेन लेते हो दस डॉलर का एक, कॉस्ट आई मान लो हजार डॉलर, आपने अगर पांच डोमेन दस दस हजार डॉलर के बेच दिए तो पचास हजार डॉलर तो आपके पास आ गया ना, आप तो रिन्यू कराते रहोगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, बट आपको बैड डोमेन्स फेंकने होते हैं। देखो बैड डोमेन्स हम भी फेंकते हैं, लेकिन कोई नाम ही ऐसा है। अब देखो मेरे पास नाम है मेरी महफिल डॉट कॉम, मुझे पता है ग्लोबली कोई नहीं खरीदेगा, बट मैंने रखा हुआ है, रीजन है अपने साइट भी है उस पर, राइट। एक नाम है मेरे पास India is great dot com, India is great dot com मैंने कुछ नहीं बनाया हुआ, ना ही कुछ साइट बनाई है, वो डोमेन मैंने रखा है दो हज़ार दो से शायद, राइट। अभी तक कोई इंक्वायरी नहीं आई, बट मैं बुक कर रहा हूँ क्योंकि मुझे वो नाम अच्छा लगता है, India is great dot com. मेरे पास U S A is great dot com होता तो मैं रिन्यू नहीं कर रहा होता, ठीक है। मेरे पास India is great dot com है तो मैं उसे इक्कीस साल से रिन्यू कर रहा हूँ। अब है क्या कि domaining is not my primary business. मेरे पास जैसे सॉफ्टवेयर बिजनेस हैं, ई कॉमर्स के हैं, राइट। तो it's like कि यार एक पैशन है, एक हॉबी है, तुम उसमें पैसे डालते जा रहे हो। मैं बताता हूँ, लोग पेंटिंग खरीदते हैं रीसेल के लिए, नहीं बिकती पेंटिंग, रखी हुई है, क्योंकि पेंटिंग कहाँ से खरीदते हैं, लोन लेके नहीं खरीदते, अपनी सेविंग से नहीं ख-, खरीदते। इतना पैसा है उनके पास कि वो एक पेंटिंग खरीद लेते हैं एक एक करोड़ रुपए की, दस लाख रुपए की, पांच लाख रुपए की। It happens. तो, तो प्रॉफिट कहाँ से आता है कि मेरे कुछ डोमेन ऐसे बिकते भी हैं जो मेरे हर डोमेन के अगले दस साल की कॉस्ट निकाल देते हैं।
ओवर ओवरली प्रॉफिट में सेल होते हैं।
हाँ, मतलब आप समझो ना, मतलब आप domaining, successful domaining stories Google करो, लोगों ने दस डॉलर के डोमेन एक एक लाख डॉलर में बेचे हैं, एक एक करोड़ में बेचे हैं। किस्मत ना, मेरे पास गैडमो डॉट कॉम है, अब दस साल से कोई नहीं खरीद रहा। सपोज निंटेंडो कोई गेम बनाता है गैडमो के नाम से, या कोई बहुत बड़ी कंपनी, गेमिंग कंपनी गैडमो के नाम से डिवाइस बनाती है, अब उन्हें डोमेन चाहिए, राइट। अब जब मेरे पास बायर आया, अब बायर आया कि, अ, you know, uh, uh, Vincent at Nintendo dot com से मेरे को मेल आती है, जय एट खान डॉट कॉम पे, तो आप बता दो मैं उसे क्या प्राइस बताऊंगा।
Getting my point? I'll ask for hundred, I'll ask for hundred K.
Yes sir.
उससे पहले मैं गेट में ढूंढ चुका हूँ क्या हो रहा है उसकी न्यूज वगैरह। I will ask for hundred K,
Yes sir.
नब्बे लाख रुपए, तो सारे पाप धुल गए ना उसके आगे पीछे जो भी डोमेन यहाँ वहां थे। But that is sheer luck. I am not saying कि ये होगा ही होगा, I am just speculating,
Yes sir.
right. हाँ, कुछ डोमेन है वो तो बिकने बिकने, जैसे लेदर शूज डॉट कॉम, वो तो कोई ना कोई खरीद ही लेता है, किसी ने ई कॉमर्स बनानी है या कुछ भी है। अब मेरे पास जॉयरिका डॉट कॉम है, अब जॉया लुकास जो ज्वेलरी कंपनी है, कल वो जॉयरिका नाम से कोई सिल्वर की ज्वेलरी का ब्रांड लॉन्च करती है, अब उन्हें नाम चाहिए, मेरे पास तो उसका ट्रेडमार्क भी है, तो I can ask good number of amount with them. Joyrica में तो मेरी वेबसाइट भी है। आई मीन, अब Meta dot com, Meta dot com जिस फेसबुक ने जिससे खरीदा है ना, मेटा डॉट कॉम जिसके पास था ना, उसने जिंदगी में पहले और आगे जो भी कमाना था ना, उससे कई हंड्रेड टाइम्स, थाउजेंड टाइम्स उससे पैसा मिला है।
Yes sir.
Sir एक सर एक डोमेन है लूट ले बाबा डॉट कॉम।
अब पंद्रह साल, हाँ,
एक डोमेन है लूट ले बाबा डॉट कॉम, तो इसका क्या पोटेंशियल?
लूटने वाला था,
लूट ले बाबा डॉट कॉम।
लूटने बाबा,
लूट ले
लूट ले बाबा डॉट कॉम
बैंक लूट, हाँ लाइक बैंक लूट ले।
जो सुनना पड़ रहा है ना बार बार, वहीं पे सिग्निफिकेंस खत्म हो गई। दूसरा इंडियन नेम है, राइट। जब मैं कहता हूं ना कि इस डोमेन की कोई वैल्यू नहीं है, बट अगर कोई वेबसाइट बनी हो, पॉपुलर है, सबको पता है, तो उसकी वैल्यू है। लल्लन टॉप, लल्लन टॉप यूट्यूब का चैनल है, आज तक ने खरीदा हुआ है, है। अब लल्लन टॉप डोमेन की वैल्यू तो है ही है, राइट। अब वो नहीं होता, लल्लन टॉप डॉट कॉम ऐसे किसी ने लिया होता, मैं कहता भाई कोई वैल्यू नहीं है, कौन खरीदेगा, खासकर ग्लोबल मार्केट में, नोबडी। बट आपने ब्लॉग बनाया, उसको पॉपुलर किया, बिल्कुल वैल्यू है, उस डोमेन की वैल्यू है। देखो गूगल डॉट कॉम की वैल्यू आप मुझसे पूछते हैं तो मैं कहता ठीक है पाँच सौ सात सौ हजार डॉलर है, ठीक है, बट वो बहुत बड़ा ब्रांड बन गया, हो गया, उसकी वैल्यू है। वो डोमेन की वैल्यू नहीं है ना, वो उसके साथ जुड़े हुए बिजनेस की वैल्यू है। लल्लन टॉप की वैल्यू उसके साथ जुड़े हुए ट्रैफिक की वैल्यू है, उसके ब्रांड की वैल्यू है। चलो ब्रांड भी छोड़ो, अगर किसी साइट पे डेली का ट्रैफिक दस हजार <clears throat> लोग आते हैं, उसका डोमेन कैसा भी हो, उसकी वैल्यू है।
क्यों? क्योंकि तो लोग domain थोड़ी याद रख रहे, लोग तो गूगल सर्च कर रहे हैं, जा रहे हैं, न्यूज में जा रहे हैं, खोल रहे हैं। Domain की इंपॉर्टेंस तब है ना जब ब्रांड बनाना हो या कोई leather store, leather shoes dot com जैसा domain लिया ताकि कोई गूगल पे लेदर शूज डॉट कॉम ढूंढे तो वो, अ, A B C dot com पे जाके लेदर शूज में क्लिक करने के चांसेस उसके ज्यादा हैं, क्योंकि उसको ज्यादा रिलेवेंट रिजल्ट लग रहा है गूगल सर्च में। समझे आप?
हाँ सर।
तो इसलिए वैल्यू क्या है, डिक्शनरी वर्ड होने चाहिए उसमें, उसका बिजनेस यूज केस होना चाहिए कि उसको यूज करके प्रोडक्ट बेच के, सर्विस बेच के, ई कॉमर्स स्टोर बनाए, कुछ कमा पाए, तब उसकी वैल्यू ज्यादा है। यदि कोई इसका ब्लॉग बना पाएगा तब उसकी वैल्यू ऑब्वियसली कम है। अगर स्पोर्ट्स ब्लॉग डॉट कॉम में कहूँ, क्रिकेट ब्लॉग डॉट कॉम में कहूँ, अ, अ, इंडियन क्रिकेट ब्लॉग डॉट कॉम में कहूँ तो उसकी वैल्यू कम है। अगर मैं इंडियन क्रिकेट डॉट कॉम कहूँ तो उसकी वैल्यू ज्यादा है। अगर मैं cricket world com, cricket, uh, dot com ही कह दूँ तो उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है। उसकी वैल्यू तो कुछ कमर्शियल सेंस में हो या ना हो, वो एक बहुत बड़ा स्पोर्ट्स है। क्रिकेट डॉट कॉम पे ऑटोमेटिकली लाखों लोगों का ट्रैफिक आता होगा एवरी मंथ, भले ही वो उस पर वेबसाइट ना हो, लोग उसे खोलते जरूर हैं। तो बस, अ, आज के लिए इतना ही। मैं तो 12 बजे तक भी चल सकता हूँ, लेकिन बहुत लोग होंगे जिनका कुछ टाइम लिमिट होता होगा। तो आज के लिए इतना ही। आप कुछ भी सवाल करना हो ग्रुप में पूछ सकते हो। मेरा फोन नंबर, अ, मैं चैट पे डाल रहा हूँ, nine eight seven one four one एक दो तीन चार, nine eight seven one four one double. मैं अपना पर्सनल फोन नंबर चैट पे डाल रहा हूँ। कुछ भी पूछना हो मुझे व्हाट्सएप करो, राइट। फोन मत करो ना, कई बार फोन बिजी है, कुछ है, फोन मत करो। मुझे सवाल व्हाट्सएप करो टेक्स्ट में, मैं आपको जवाब दूंगा वॉइस नोट में, ठीक है। जवाब देने में हो सकता है 2 घंटे लगे, 2 दिन लगे, जवाब जरूर दूंगा। जवाब नहीं आया हेलो फिर भेजना, कई बार वो व्हाट्सएप में और मैसेज आ जाते हैं। मुझसे आप डायरेक्टली सवाल पूछ सकते हो, कोई भी डोमेनिंग से रिलेटेड, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही। Thank you all, thank you HOD,
Thank you sir.
Thank you sir.
You sir.
Bye bye, see you, good night,
Thank you sir.
Thank you sir, good night.
Good night sir, thank you.
Bye sir.
Bye bye.